सो चलिए गाइज, अब हमारा टॉपिक है preparation method of halo arenes. ये इंपॉर्टेंट इसीलिए क्योंकि इसमें एक नेमिंग रिएक्शन है और वो कभी कभार सीधे you know sequence reaction में पूछ ली जाती है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सो देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमें किसका प्रिपरेशन करना है जान लेते हैं, हेलो एरीन्स। हेलो एरीन्स का मतलब क्या है? एरोमेटिक रिंग जिसमें हाइड्रोजन के सब्स्टिट्यूशन के बाद आपने हेलोजन लगाया है। और स्पेशली हम लोग बेंजीन रिंग की बात करते हैं, यानी कि हमें प्रिपरेशन किसका करना है, प्रिपरेशन ऑफ एरोमेटिक रिंग हमें चाहिए, जिसमें स्पेशली हम क्या चाहेंगे, बेंजीन पर सब्स्टिट्यूशन करवाना चाहेंगे हाइड्रोजन का और उस पर क्या लगाना चाहेंगे, हेलोजन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी की हम लोगों को प्रिपरेशन करनी है स्पेशली, ठीक है। This is called halo arenes. सबको समझ में आता है। अब इसकी प्रिपरेशन करने के लिए सबसे पहला जो मेथड है जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है सैंडमेयर रिएक्शन। काफी इंपॉर्टेंट है सैंडमेयर रिएक्शन, ठीक है। सो ये सैंडमेयर रिएक्शन हम लोगों को पढ़नी है। चलिए, सैंडमेयर रिएक्शन के लिए आप लोगों को ये जानना जरूरी है कि यहां पर सबस्ट्रेट यानी कि मेन ऑर्गेनिक कंपाउंड कौन सा होता है। बहुत इंटरेस्टिंग है, ध्यान से उसको देखिए। उसमें जो मेन ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है उसी पे ज्यादातर क्वेश्चन बने होते हैं और एक्चुअल में उस पर एक सेपरेट चैप्टर के अंदर टॉपिक भी है, nitrogen and its organic compound में इस टॉपिक को लिया जाता है। इस कंपाउंड के सारे टॉपिक्स को या सारी केमिकल रिएक्शंस को लिया जाता है और वही यही टॉपिक आपको दोबारा नाइट्रोजन वाले में पढ़ना है और यहाँ पे भी आपको देखना है। तो मैं यही आपको करवा देता हूं जिससे आपका बेनिफिट हो जाएगा। तो ध्यान से उसको देखिए। यहां पर सैंडमेयर रिएक्शन में हम लोग डायजोनियम सोल्ट का इस्तेमाल करते हैं। किसका इस्तेमाल करते हैं? डायजोनियम सॉल्ट का इस्तेमाल करते हैं। अब ये काफी ज्यादा स्पेशल है, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम लोग जानते हैं डायजोनियम सोल्ट होता क्या है, उसकी प्रिपरेशन कैसे होती है मैं यही बता देता हूं। उसके बाद सैंडमेयर रिएक्शन क्या होती है वो मैं आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल तो देखिए यहां पर डायजोनियम का मतलब क्या है, जिसको नहीं पता बहुत बेसिक तरीके से बता रहा हूं, ध्यान से उसको देखिएगा। डाई का मतलब दो, एजोनियम का मतलब यहां पर किससे है, नाइट्रोजन एन टू से, ठीक है। दो नाइट्रोजन यहां पर होंगे और नियम का मतलब उस पर एक पॉजिटिव साइन भी होगा, और अगर पॉजिटिव साइन है और आगे सोल्ट लगा हुआ है इसका मतलब उसके साथ एक एनायन भी होगा। तो यहां पर सीन कुछ ऐसा है, देखिए डायजोनियम का मतलब होता है, now look at it, obviously organic compound है तो आर तो होगा, यानी कि हाइड्रोकार्बन्स तो होंगे ही, ठीक है। और यहां पर आर बेसिकली हम लोगों को एराइल लेके चलना है, लेकिन फिर भी मैं जनरल वे से बता रहा हूं। सो आर, उसके बाद डायजो का मतलब एन टू, नियम का मतलब प्लस, और सोल्ट है इसका मतलब उसके अंदर एक एनायन भी है। So this is called diazonium salt. सबको समझ में आ गया।
इसको बोल देंगे, अगर हम लोग ध्यान से इसको देखिए, ये अगर एल्काइल है, so this is alkyl diazonium chloride, और अगर आर की जगह आपने बेंजीन लगा दी तो वो कहलाएगा बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से इसको देखिए। सो फाइनली हमें क्योंकि इसका प्रिपरेशन करना है तो यहां पर हम लोग आर की जगह क्या लगाएंगे जरा चेक कीजिए। यहां पर आर की जगह लगाएंगे सी सिक्स एच फाइव। तो ये हो गया हमारे पास, देखिए बेंजीन रिंग में से एक हाइड्रोजन हटा दिया, उसके बाद एक ग्रुप लगा हुआ है। ठीक है, so C six H five N two पे क्या आ गया प्लस, और सी एल पे क्या आ गया माइनस। और एक्चुअल में हमें इसी से प्रिपरेशन करनी है क्योंकि हमें बेंजीन रिंग तो चाहिए ना, उसके ऊपर ही हमें हेलोजन लगाना है। तो यहां पर ये जो कंप्लीट कंपाउंड है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ये आप याद कर लीजिए, बहुत ध्यान से देखिए, this is called benzene diazonium, ठीक है, क्लोराइड। अभी पहली बार के लिए आपको ये नया लगेगा, लेकिन आने वाले टाइम में इस पे बार बार क्वेश्चन करते रहेंगे तो ये पुराना हो जाएगा। और ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसकी स्ट्रक्चर सबसे पहले मैं यहां बना देता हूं, जरा ध्यान से इसको देखिए। ये बेंजीन रिंग हो गई, ठीक है, उसके बाद आपने हाइड्रोजन सब्स्टिट्यूट किया, यहां पे आपने नाइट्रोजन पे प्लस लगाया और Cl पे माइनस लगाया। इसको हम लोग बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड कहते हैं। Now this is called benzene diazonium chloride. अब सबसे पहले सवाल ये है कि ये बनता कैसे है, उसके बाद हम लोग आगे चलेंगे, सबको समझ में आता है। सो, हमें सबसे पहले इसको बनाना सीखना है, इसकी फॉर्मेशन कैसे होएगी, ठीक है, इसकी फॉर्मेशन कैसे होएगी वो हमें समझना है, फिर इसकी खास बात समझेंगे कि इसमें खास बात है क्या, ठीक है। तो बस यहीं से टॉपिक खास हो जाता है। सबसे पहले इसकी फॉर्मेशन, फिर इसकी खास बात, फिर उसके बाद सैंडमेयर रिएक्शन का नंबर आएगा। मैं चाहूं तो मैं आपको सीधे भी बता सकता हूं कि केमिकल रिएक्शन क्या होने वाली है, लेकिन इसको बनाना सीखिए, फिर उसके बाद इसकी खास बात और फिर उसके बाद सैंडमेयर रिएक्शन, जिससे आपके काफी ज्यादा टॉपिक क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए सबसे पहले इसकी फॉर्मेशन को समझते हैं, ये बनेगा कैसे। देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट नोट लगाना है आपको, ये बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड का जो सॉल्ट है बेसिकली वो सिर्फ प्राइमरी एमाइन ही बना सकते हैं। क्या बना सकते हैं? इसके लिए आपको प्राइमरी एमाइंस चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं, आप याद रखिएगा। प्राइमरी एमाइंस का मतलब क्या है? प्राइमरी एमाइंस का मतलब है ये, आप अमोनिया तो जानते हैं ना, एन एच थ्री को अमोनिया बोलते हैं, ठीक है। अगर आपने सिर्फ एक हाइड्रोजन हटा के वहां पे क्या लगा दिया आपने, <clears throat> कोई भी हाइड्रोकार्बन का सब्स्टिट्यूटेड ग्रुप लगा दिया तो उसको प्राइमरी अमाइन बोलते हैं ना। आर एन एच टू को हम लोग प्राइमरी अमाइन कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आर की जगह अगर आपने बेंजीन रिंग लगा दी तो वो भी प्राइमरी अमाइन में ही काउंट होता है। तो यहां पर सबसे पहले तो आप प्राइमरी अमाइन, आपको इसके अंदर ध्यान रखिएगा, जब आपने दो हाइड्रोजन हटा दें तो क्या बन जाएगा जरा चेक कीजिए, तो वो बन जाएगा, जरा चेक कीजिएगा, वो सेकेंडरी अमाइन कहलाएगा। और सेकेंडरी अमाइन कभी भी क्या नहीं बनाते? डायजोनियम सोल्ट नहीं बनाते। ये सवाल भी अपने आप में खास है। और टर्शरी तो बिल्कुल नहीं बनाते। अब वो क्यों नहीं बनाते आपको आइडिया लग जाएगा। Now this is called tertiary amine, जिसको नहीं पता है। Now this is called tertiary amine. जब तीनों आपने हाइड्रोजन हटा दिए, वहां पर कोई ना कोई कार्बन चेन लगा दी। Now this is called tertiary amine, three degree amine कहते हैं इसको। और बेसिकली ये भी क्या नहीं बनाते, डायजोनियम सोल्ट नहीं बनाते। तो क्रॉस लगा दिया मैंने यहां पर। देखिए सिर्फ प्राइमरी अमाइन बनाते हैं, सेकेंडरी भी नहीं बनाते, टर्शरी भी नहीं बनाते। सबको समझ में आ गया। तो अब चलिए यहां पर प्राइमरी अमाइन में आर की जगह आपको क्या लेना है जरा चेक कीजिए। यहां पर आर की जगह आपको लेना है सी सिक्स एच फाइव। तो हमने सबसे पहले ले लिया ये सी सिक्स एच फाइव, ध्यान से इसको देखिएगा। और उस पर हाइड्रोजन को हमने रिप्लेस करवाया एन एच टू से। इसको हम लोग एनिलीन कहते हैं बच्चों। Now this is called aniline. तो ये आपको ध्यान रखना है, ये एनिलीन कहलाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका आईयूपैक नेम भी एनिलीन ही है, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है ये। और एनिलीन से आप डायजोनियम सोल्ट बनाएंगे, ये ध्यान रखिएगा आप लोग। अब कैसे बनता है जरा चेक कीजिए। जब आप एनिलीन की रिएक्शन करवाते हैं किससे, ध्यान से इसको देखिएगा। यहां पर जो अब मैं रिएजेंट लिख रहा हूं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, N A N O two plus H C L. ध्यान से इसको देखिएगा, जो आपको कंबाइंड फॉर्म में एच एन ओ टू देगा। अब एच एन ओ टू को हम लोग क्या कहते हैं, ये दोनों कंबाइन होके आपको एच एन ओ टू देगा। इसको नाइट्रस एसिड कहते हैं। क्या कहते हैं? नाइट्रस एसिड। ठीक है, बहुत ध्यान से समझिएगा, इसको नाइट्रस एसिड कहते हैं। जब आप एनिलीन की रिएक्शन किससे करवाएं, सोडियम नाइट्राइट और एच सी एल से, जो आपको कंबाइन होके एच एन ओ टू देता है, उससे जब आप इसकी रिएक्शन करवाते हैं तो आपको यहां से डायजोनियम सॉल्ट मिलता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से आपको डायजोनियम सॉल्ट मिलेगा। ये देखिए यहां पर आपको डायजोनियम सॉल्ट मिलेगा। एन टू पे आ गया है प्लस और Cl पे आ गया है माइनस। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट केमिकल रिएक्शन है और ये सेम केमिकल रिएक्शन आपको आगे एक चैप्टर आएगा ऑर्गेनिक, कौन सा वाला, नाइट्रोजन के ऑर्गेनिक कंपाउंड, जो सबसे लास्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है ऑर्गेनिक का। ठीक है, उसके बाद आपके नॉर्मल चैप्टर शुरू हो जाएंगे, पॉलीमर्स, बायोमोलिक्यूल्स, तो उसके अंदर आपको ये दोबारा पढ़नी है। आप एनिलीन लेंगे, उसकी reaction N A N O two plus H C L से करवाएंगे और आपको यहां पर डायजोनियम सॉल्ट मिलेगा। अब इसकी खास बात क्या है, फिर उसके बाद इसकी मैकेनिज्म बताऊंगा आपको कि ये बनता कैसे है। देखिए ये इतना खास सॉल्ट है, इतना खास सॉल्ट है कि यहां पर क्या है, इससे आगे ये मोस्ट अनस्टेबल इंटरमीडिएट या सॉल्ट भी कह सकते हो इसको, ठीक है। और इससे आगे आपको कंपाउंड बनाना बड़ा आसान है। ऐसा क्यों?
क्योंकि यहां पर क्या है बेसिकली देखिए, इस बेंजीन रिंग पे सबसे अच्छा लीविंग ग्रुप लगा हुआ है। आपको बता देता हूं, देखिए यहां पर है क्या, एन टू प्लस, और N two plus is world's best leaving group. N two plus क्या करेगा, यहां से आसानी से बाहर निकल सकता है नाइट्रोजन गैस की फॉर्म में। कोई पॉइंट है लीविंग ग्रुप, लीविंग ग्रुप का मतलब होता है कि वो आसानी से चला जाता है इलेक्ट्रॉन लेके, आसानी से यहां से निकल जाता है, ठीक है। सो लीविंग ग्रुप का मतलब ये होता है, और ये ऑर्गेनिक का बेस्ट लीविंग ग्रुप है, मैं लिख देता हूं बेस्ट लीविंग ग्रुप, ठीक है। बेस्ट लीविंग ग्रुप कौन सा है, एन टू प्लस, और ये आसानी से किस फॉर्म में बाहर निकल जाएगा, नाइट्रोजन गैस की फॉर्म में बाहर निकल जाएगा। और खुद से सोचिए, कोई चीज आजाद हो रही है तो बेसिकली एंट्रोपी बढ़ रही है, तो ये काम अपने आप होगा ही। तो यहां से नाइट्रोजन का निकलना बड़ा ही आसान है। नाइट्रोजन को ये क्या करेगा, नाइट्रोजन इलेक्ट्रॉन लेगा और यहां से चलता बनेगा। आ रहा है सबको समझ में? तो फाइनली क्योंकि इस पे बेस्ट लीविंग ग्रुप जोड़ रहा है इसलिए खास हो जाता है। तो यही खास बात है, और इसलिए सैंडमेयर रिएक्शन में हम लोग डायजोनियम सोल्ट का इस्तेमाल करते हैं। सबको क्लियर है? और बड़ा आसान है। यहां पर आगे हम लोगों को बनाना क्या है, हेलो एरीन्स। तो इससे हेलो एरीन बनाना बहुत ही ज्यादा आसान है। सो, ये मतलब निकलता है इसका। अब मैं आपको क्या करूंगा, यहां पर एनिलीन से किस तरह से हमने डायजोनियम सोल्ट बनाया, डायजोनियम सोल्ट बनाया, ठीक है, उसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। हमने यहां पर डायजोनियम सोल्ट की फॉर्मेशन करी कैसे, उसको समझेंगे। उसके बाद मैं आपको सैंडमेयर रिएक्शन बताऊंगा। सो, उसके लिए फटाफट से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो और उसके बाद हम लोग आगे चलेंगे। हमें सैंडमेयर रिएक्शन पढ़नी है, लेकिन ये रिएक्शंस भी, ये रिएक्शन पर्टिकुलरली बोल रहा हूं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको मैं स्टार लगा देता हूं, ठीक है, फाइव स्टार लगा रहा हूं क्योंकि ये आपको सिक्वेंशियल रिएक्शन में बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा। जो बच्चे यहां गौर कर रहे हैं इस रिएक्शन को ध्यान से नोट डाउन करो और इसको डबल बॉक्स में बंद कर लो, और ये आपको बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा। सिक्वेंशियल रिएक्शन का मतलब क्या होता है मैं आपको क्लियर कर देता हूं। जब आप ए से बी बनाते हो, बी से सी बनाते हो, सी से डी बनाते हो, और आपको बहुत सारे ऑर्गेनिक रिएक्शन में ये रिएक्शन देखने को मिलेगी, क्योंकि ये जो डायजोनियम सोल्ट है वो बहुत सारे कंपाउंड की फॉर्मेशन करता है, बेंजीन के कंपाउंड्स की। सबको समझ में आता है, ये मतलब है इसका। सो चलिए फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो, आगे चलते हैं, ले लीजिए। सो चलिए गाइस फटाफट से डायजोनियम सोल्ट कैसे बनता है उसकी मैकेनिज्म को चेक कर लेते हैं, और ये मैकेनिज्म आपको ऑर्गेनिक को और अच्छे से समझने में मदद करेगा। और ये मैकेनिज्म आपको दोबारा से किधर पढ़ना है, नाइट्रोजन वाले चैप्टर में भी पढ़ना है, तो अभी पढ़ लीजिए, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए सबसे पहले आप रिएक्शन को याद रखिए कि रिएक्शन क्या था, उसके हिसाब से मैकेनिज्म में आगे बढ़ेंगे। सबसे पहले आपने एनिलीन लिया, येस और नो, ठीक है, और एनिलीन का रिएक्शन आप किससे करवा रहे हो, ये इस कॉम्बो से करवा रहे हो, N A N O two, जिसको हम लोग बोलते हैं सोडियम नाइट्राइट, और प्लस में एच सी एल जो कि एसिड है। ये कॉम्बो आपको क्या देता है, H N O two nitrous acid देता है, जिसकी रिएक्शन इससे होती है और फाइनली आपको डायजोनियम सोल्ट मिलता है। यही है।
अब एक सवाल बड़ा कॉमनली पूछा जाता है यहाँ पे कि सर आपने directly H N O two क्यों नहीं ले लिया? तो H N O two stable नहीं है, ये नोट लगा लीजिए आप फटाफट से कि H N O two stable नहीं है, ये मॉइस्चर और एयर से रिएक्ट कर जाता है, तो जब ये स्टेबल ही नहीं है तो इसकी रिएक्शन इससे कैसे हो पाएगी, ठीक है। सो आप फ्री फॉर्म में इसको ला ही नहीं पाओगे, इसलिए हम लोग N A N O two और एच सी एल का कॉम्बो इस्तेमाल करते हैं। N A N O two जिसको सोडियम नाइट्राइट कहते हैं और ये एच सी एल। अब यहां पर क्योंकि आपने ये एसिड डाल रखा है तो एसिड का क्या काम क्या होता है, H plus ion देना। तो इसमें freely H plus ion available है, क्योंकि मैं इसको मैकेनिज्म में अभी इस्तेमाल करूंगा। तो ये तो आपकी रिएक्शन है। अब देखिए यहां से बना कैसे, ध्यान से उसको देखिएगा, फटाफट से देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ रोल बनता है एच एन ओ टू का। एच एन ओ टू सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इसकी स्ट्रक्चर को देखते हैं। नाइट्रोजन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन के साथ बनाती है और एक सिंगल बॉन्ड एक और ऑक्सीजन के साथ, और उसके साथ हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है। मुझसे अगर कोई पूछे कि यहाँ पर आसानी से H plus को इलेक्ट्रॉन कौन दे सकता है, क्योंकि आगे यहाँ पर H plus को इलेक्ट्रॉन चाहिए रहेंगे, क्योंकि H plus यहाँ बहुत सारे हैं, H plus को आसानी से इलेक्ट्रॉन कौन दे सकता है, तो यहाँ पर ऑक्सीजन आएगा। अब उसका रीजन आगे भी मैं क्लियर करूंगा, लेकिन ये फंडामेंटल चीजें हैं ऑर्गेनिक के अंदर, आप ध्यान रखिएगा। जब आपके पास सामने डबल बॉन्ड ऑक्सीजन और एक सिंगल बॉन्ड ऑक्सीजन के साथ हाइड्रोजन हो, तो यहाँ पर हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन लेने के चांसेस, मतलब इसको इलेक्ट्रॉन कौन देगा, तो ये वाला ऑक्सीजन आसानी से इसको इलेक्ट्रॉन दे सकता है। उसका रीजन मैं स्पेसिफाई करता हूं। अब देखिए होता कुछ यूं है कि इस हाइड्रोजन को इलेक्ट्रॉन की जरूरत है और ये ऑक्सीजन इसको इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है, तो ये बनेगा। अब उससे आप आसानी से समझ जाएंगे कि उसी ने क्यों दिया। ध्यान से उसको देखिएगा, ये देखिए अब यहां पर आ गया प्लस का साइन, क्योंकि इस ऑक्सीजन इस हाइड्रोजन को इलेक्ट्रॉन डोनेट किए, इस हाइड्रोजन से प्लस का साइन हट गया क्योंकि इसने इलेक्ट्रॉन ले लिए हैं, इस ऑक्सीजन पे प्लस का साइन आ गया। अब देखिए ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑक्सीजन की अच्छी खासी होती है और इस पे ऊपर से प्लस का साइन आ गया है, तो इसको अनस्टेबल बना रहा है। यहां से आसानी से एक बहुत अच्छा लिविंग ग्रुप लीव कर जाएगा। पानी भी एक बहुत अच्छा लिविंग ग्रुप होता है, तो जब भी आपको ऑर्गेनिक पे ऐसा कुछ सीन दिखाई दे तो फटाफट से यहां पानी बाहर निकाल दो। निकलेगा कैसे? ऑक्सीजन के ऊपर प्लस का साइन है, इसको इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, तो ये बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा और यहां से पानी बाहर निकल जाएगा। जब भी आपको ऑर्गेनिक में, आपको मैं फंडामेंटल चीज बता रहा हूं, पानी भी बहुत अच्छा लिविंग ग्रुप है, जब भी आपको ऐसी कंडीशन दिखे तो पानी को बाहर निकाल दो। पानी को बाहर निकालते ही आपके पास ये कंपाउंड, यहां पर ये स्पीसी तैयार होगी, इंटरमीडिएट। देखिए इस नाइट्रोजन ने अपने इलेक्ट्रॉन खो दिए तो इस नाइट्रोजन के ऊपर प्लस का साइन आएगा, इसको बोलते हैं नाइट्रोसोनियम आयन। क्या बोलते हैं? नाइट्रोसोनियम आयन। ये ध्यान रखिएगा, नाइट्रोसोनियम आयन, ठीक है। अब ये जो नाइट्रोसोनियम आयन है बेसिकली ये कई लोगों को इंटरमीडिएट जो है, इंटरमीडिएट स्टेबल होना जरूरी है। कई लोगों को अनस्टेबल दिखाई दे रहा होगा, लेकिन ये इतना अनस्टेबल नहीं है। एक्चुअल में यहां पर सीन कुछ ऐसा है कि इस नाइट्रोजन को स्टेबिलिटी प्रोवाइड कर रहा है ये ऑक्सीजन खुद। कैसे? इस ऑक्सीजन के पास भी इलेक्ट्रॉन्स हैं भाई, डोनेट तो ये भी कर सकता था, लेकिन इसके चांसेस ज्यादा थे इस कंडीशन में, लेकिन यहां तो ये है ही नहीं। तो अब ये ऑक्सीजन क्या करता है, उसको स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है बैक बॉन्डिंग करके।
ये अपने इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट करता है यहाँ पे, इससे रेजोनेंस क्रिएट होता है। इलेक्ट्रॉन अगर डोनेट किए तो क्या बन जाएगा जरा चेक करो, यहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड आ जाएगा, नाइट्रोजन का प्लस खत्म और यहाँ पर ऑक्सीजन पे प्लस आ जाएगा। इस तरह से रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स यहाँ पर क्रिएट होंगी और रेजोनेंस की वजह से ये नाइट्रोसोनियम आयन स्टेबल है। क्लियर होता है सब लोगों को? बैक बॉन्डिंग is nothing. यहां पर अगर एलिमेंट का ऑर्बिटल खाली हो और इसके पास लोन पेयर हो तो वो डोनेट करके उसको स्टेबल बनाने की कोशिश करता है ताकि उसका ऑक्टेट पूरा हो जाए, इसको बैक बॉन्डिंग कहते हैं। क्लियर हो गया? सो फाइनली ये स्टेबल है। अब सीन कुछ ऐसा, अगर ये स्टेबल है तो ये आगे की तरफ मूव करेगा। अब देखिए, अब स्टेबल तो है लेकिन जरा ध्यान से उसको देखिए, उसको इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत है। तो यहाँ पर सीन कुछ ऐसा है कि यहाँ पर इसको इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। कब तक ये बैक बॉन्डिंग करके रेजोनेंस करता रहेगा? अगर इसको फ्रीली इलेक्ट्रॉन मिल गए तो ये उसके ऊपर अप्रोच करेगा। फ्रीली इलेक्ट्रॉन किधर से मिलेंगे इसको? यहाँ पर आपने अपना एक कंपाउंड उठाया हुआ है पहले से ही, क्या है उसका नाम? एनिलीन। एनिलीन के पास इलेक्ट्रॉन किधर है? इस नाइट्रोजन के पास फ्री इलेक्ट्रॉन है। आया सबको समझ में? तो फाइनली ये अप्रोच करता है उस नाइट्रोजन को। अब देखिए जरा ध्यान से, ये उस नाइट्रोजन को अप्रोच करता है, मतलब ये नाइट्रोजन जो है बेसिकली अपना लोन पेयर इसको डोनेट करने की कोशिश कर रहा है। क्लियर होता है? अगर इसने इसको डोनेट कर दिए तो ये किधर चला जाएगा जरा चेक करो। फाइनली ये सीन कुछ ऐसा बनेगा। देखिए यहाँ पर ये हो गया आपका बेंजीन रिंग, ध्यान से उसको देखिएगा, ठीक है। उसके बाद ऊपर आ रहा है जी नाइट्रोजन, सबको समझ में आया? ये हमारे पास उसका पहला हाइड्रोजन, ये उसका दूसरा हाइड्रोजन। देखिए नाइट्रोजन के बाद दो हाइड्रोजन है। अब उसने क्या किया है, इस नाइट्रोजन को यहां पर एक इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर दिया है, तो इसका प्लस खत्म हो गया है और यहां पर डबल बॉन्ड ऑक्सीजन में मैंने जोड़ दिया है। देखिए ये ग्रुप जोड़ दिया, इसने उसके साथ बॉन्ड बना लिया और ये डबल बॉन्ड ऑक्सीजन। अब क्योंकि इसने चार बॉन्ड बना लिए तो इस नाइट्रोजन के ऊपर क्या आ गया, प्लस का साइन। सबको समझ में आता है। अब नाइट्रोजन में प्लस का साइन है, वो अपने आप को स्टेबल करने के लिए क्या करता है, इस हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन्स को खींचता है। क्लियर हो गया? खींचने के बाद क्या बनेगा जरा चेक करो, हम आगे चलते हैं। देखिए खींचने के बाद आपका सीन कुछ ऐसा है, ध्यान से इसको देखिए। ये बेंजीन रिंग हो गई, ठीक है, उसके ऊपर ये नाइट्रोजन है, उसके ऊपर ये हाइड्रोजन है। अब इसने इससे इलेक्ट्रॉन खींच लिए हैं तो इसका प्लस का साइन खत्म हो गया। अब यहां पर एक नाइट्रोजन और डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, ये कंपाउंड क्रिएट हो रहा है। सबको समझ में आता है। अब यहां पर एक बहुत ही जबरदस्त चीज हो रही है, उसको जरा चेक करिएगा। सीन कुछ ऐसा है कि जैसे इसने इलेक्ट्रॉन खींचे तो इसके पास लोन पेयर वापस आ गया। आया सबको समझ में? अब लोन पेयर क्या करता है बेसिकली, ये नाइट्रोजन क्या करता है, फिर से बैक बॉन्डिंग करने की कोशिश करता है। ये अपना लोन पेयर डोनेट करता है यहां पर, ध्यान से इसको देखिएगा, यहां पर, और यहां पर पाई बॉन्ड बनाने की कोशिश करता है। जैसे ही यहां डोनेट करता है ये ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन को खींचता है। आया सबको समझ में? अब ये ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन को खींचता है तो इस पे क्या आ जाएगा, माइनस का साइन। अब ये माइनस का साइन जब इस पे क्रिएट होगा, मैं एक बार लगा के दिखा देता हूं, सपोज ये माइनस का साइन क्रिएट हुआ तो ये इस हाइड्रोजन को यानी कि इस प्रोटॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। आ गया समझ में? ये अट्रैक्ट करेगा अब देखिए इसने डोनेट किए तो इस पे प्लस का साइन था, इसको भी इलेक्ट्रॉन जरूरत थी, तो ये अट्रैक्ट जब इस हाइड्रोजन को करेगा तो ये इलेक्ट्रॉन इधर आ जाएंगे। बहुत सिंपल है, ध्यान से उसको देखो, ऐसा क्रिएशन होता है यहाँ पे, ध्यान से देखो, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। सीन कुछ ऐसा हुआ कि इसने यहां पर बैक बॉन्डिंग करी, पाई यहां पर बॉन्ड बनाने की कोशिश करी, इसने अपने इलेक्ट्रॉन खींच लिए, इसने अपने इलेक्ट्रॉन खींचे और ये इस प्रोटॉन को अट्रैक्ट कर रहा है और इसने अपने इलेक्ट्रॉन यहां डोनेट कर दिए। ये जिसको समझ में आ गया कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा कि चार एरो लगाए उसका मतलब क्या है, जरूर लिखिएगा कि सर मुझे समझ में आ गया, और ध्यान से चेक करिए कि एक्चुअल में आगे क्या हो रहा है। सो फाइनली यहां पर सीन कुछ ऐसा बन गया, ध्यान से उसको चेक करिए। ये तो आपकी बेंजीन रिंग है, क्लियर है सब लोगों को। सो फाइनली सीन, अब ये क्यों हुआ उसका रीजन मैं आपको बताता हूं। फिर से यहां पर एक बहुत अच्छा लीविंग ग्रुप तैयार हो रहा है और कुछ नहीं। तो ये है नाइट्रोजन। अब इस नाइट्रोजन डबल बॉन्ड इस नाइट्रोजन के साथ बनाया और ये एक ऑक्सीजन और यहां पर इस ऑक्सीजन के साथ हाइड्रोजन जुड़ गया है। अब देखिए फिर से अच्छा लीविंग ग्रुप कैसे तैयार हुआ। अब मान लीजिए जी आगे इसकी रिएक्शन आप किससे, फाइनली H plus proton अंदर पड़े ही हैं, उससे रिएक्शन कराते हो। बताइए इस H plus को आसानी से इलेक्ट्रॉन कौन देगा? ऑब्वियसली ये ऑक्सीजन, क्योंकि इसके पास लोन पेयर है। तो ये क्या करेगा, इसको अपने इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा, डोनेट करेगा तो ये बहुत अच्छा लीविंग ग्रुप फिर से तैयार हो गया। ध्यान से इसको देखो, बस इसीलिए करते हैं। अगर आपको ये मैकेनिज्म समझ में आती है तो आपको ऑर्गेनिक बड़े आसानी से समझ में आएगा। फाइनली इस तरह से इसने ऑक्सीजन ने अपने इलेक्ट्रॉन इसको डोनेट किए और फिर से अच्छा एक लीविंग ग्रुप तैयार हो गया। देखो अब सीन कुछ ऐसा है कि यहाँ पर पानी बाहर निकल सकता है, आपको साफ ही दिखाई दे रहा है। तो यहाँ से वाटर बाहर निकलेगा, ये इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचेगा और वाटर बाहर निकल जाएगा। जब ये वाटर बाहर निकलेगा तो पीछे देखिए क्या तैयार हो रहा है। देखिए आपका यहाँ पर डायजोनियम सोल्ट का मेन कंपाउंड आपका तैयार होते जा रहा है। इस नाइट्रोजन पे आ गया प्लस, दिखाई दे रहा है क्या, क्योंकि इसने अपने इलेक्ट्रॉन लूज कर दिए। अब सीन कुछ ऐसा है कि नाइट्रोजन फिर से बैक बॉन्डिंग करता है, ठीक है, यहाँ पर बॉन्ड बनाता है और ये आपका नाइट डायजोनियम सोल्ट का कैटायनिक पार्ट तैयार हो गया। ध्यान से उसको देखिए, ये लीजिए मैं यहाँ नीचे बना दे रहा हूं, तो यहां पर कैटायनिक पार्ट आपका तैयार हो गया है। इस एन पे आ गया प्लस और यहां पर ट्रिपल बॉन्ड एन, देखिए वो तैयार हो गया मेन पार्ट। क्लियर होता है? ये देखिए बेंजीन रिंग के ऊपर एन टू लगा, उस पर प्लस, ये तैयार हो गया है। क्लियर होता है? और यहां पर होता है नाइट्रोजन पे प्लस। अब क्योंकि उस पूरे कंपाउंड में H plus दे रहा है तो ये Cl minus भी दे रहा होगा, ये Cl minus उससे अटैच हो जाता है और फाइनली आपका मेन सोल्ट तैयार हो जाता है जो आगे जाके सैंडमेयर रिएक्शन आपको शो करेगा। क्लियर होता है? सो एन टू प्लस और Cl minus यहां तैयार हो गया। इस तरह से इसकी क्या होती है मैकेनिज्म, जो कि खासी इंपॉर्टेंट है। इसमें ध्यान से देखिए, बार बार एक लिविंग ग्रुप की बात हो रही है जिसका नाम है एच टू ओ, दो बार आपने बाहर निकाला है। फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद सैंडमेयर रिएक्शन की फाइनल रिएक्शन दिखा देता हूं, ले लीजिए। सो फाइनली गाइज हम लोगों ने डायजोनियम सोल्ट कैसे बनता है उसकी मैकेनिज्म भी देख ली है। अब हम देखते हैं सैंडमेयर रिएक्शन, जो कि बहुत सिंपल है, ध्यान से उसको देखिए।
देखिए सैंडमेयर रिएक्शन का सीन कुछ ऐसा है कि यहाँ पर सबसे पहले डायजोनियम सोल्ट, आप सैंडमेयर रिएक्शन रिएक्शन से क्या बनाने की कोशिश कर रहे हैं, हेलो एरीन्स बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले डायजोनियम सोल्ट ये रहा, ठीक है, एन टू पे प्लस और सी एल पे माइनस। अब देखिए यहाँ पर सीन कुछ ऐसा है कि अगर आपने इसकी रिएक्शन, ध्यान से इसको देखिएगा, इसकी रिएक्शन अगर आपने करवा दी, यहाँ पर C U C L as a catalyst रहेगा और एच सी एल तो पहले से ही प्रेजेंट था, तो ये दिखाना जरूरी है, सबको समझ में आ गया। C U C L plus H C L, इसकी प्रेजेंस में यहाँ पर डायजोनियम सोल्ट की रिएक्शन करवा रहे हो तो यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, सबसे पहले तो क्लोरोबेंजीन, सबको समझ में आ गया, ये ध्यान रखिएगा, क्लोरोबेंजीन आपको मिलेगा और नाइट्रोजन गैस यहाँ से बाहर निकल जाएगी। सबको समझ में आ गया, सिंपल। इसकी प्रेजेंस रहेगी, कैटलिस्ट की तरह काम करेगा, एच सी एल तो पहले से ही प्रेजेंस था, सबको समझ में आता है, इसको दिखाना जरूरी है। तो यहाँ पर क्लोरोबेंजीन बनेगा और नाइट्रोजन गैस बाहर निकलेगी, कुछ हो नहीं रहा है, यहाँ से नाइट्रोजन गैस बाहर निकल रही है, क्लोरीन सीधे किससे जुड़ गया है, बेंजीन के साथ, that's it. और अगर आपने इसकी रिएक्शन किससे करवाई, ध्यान से उसको देखिएगा, सी यू बी आर, ठीक है, एच सी एल तो इसमें प्रेजेंट रहेगा ही, जो कि पहले से ही प्रेजेंट था। ये एच सी एल कब से चलता आ रहा है, आपने मैकेनिज्म में N N O two plus H C L लिया था, तो एसिड की प्रेजेंस प्रेजेंस रखनी जरूरी है। क्लियर होता है सब लोगों को। So finally C U B R से आप तुरंत समझ जाएगा कि यहाँ पर ब्रोमोबेंजीन बनेगा, एच सी एल की प्रेजेंस से कुछ नहीं होता है, ब्रोमोबेंजीन बनेगा, ये आपको ध्यान रखना है, और साथ में नाइट्रोजन गैस बाहर निकलेगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से उसको देख लीजिए। क्लियर होता है सब लोगों को। सो, इसकी प्रेजेंस में ब्रोमोबेंजीन बाहर निकलेगा, ये कॉपर क्या करेगा, इस क्लोरीन को अपने साथ लेगा, ठीक है, और यहाँ पर ब्रोमोबेंजीन बनेगा और नाइट्रोजन को साथ में बाहर निकालेगा। अब देखिए इस रिएक्शन को कंबाइन में, मतलब ये दोनों रिएक्शन जो है वो सैंडमेयर रिएक्शन कहलाती है। Now this is called Sandmeyer reaction, ये सैंडमेयर रिएक्शन कहलाती है। लेकिन देखिए आपने सिर्फ यहां से क्लोरोबेंजीन और ब्रोमोबेंजीन ही बनाया है। आप यहां से अगर आइडोबेंजीन या फिर फ्लोरोबेंजीन बनाने जाएंगे तो वो सैंडमेयर रिएक्शन में नहीं आता है और उसके लिए ये प्रोसीजर भी काउंट नहीं होता है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, ध्यान से उसको देखिएगा, ये दोनों ही हैं सैंडमेयर रिएक्शन। उसके अलावा जो आप फ्लोरोबेंजीन और आइडोबेंजीन के लिए करेंगे वो सैंडमेयर रिएक्शन में काउंट नहीं होती है, लेकिन उसके लिए ये भी नहीं लगाना है आपको। अगर आप आइडोबेंजीन बनाना चाहते हैं तो आपको के आई की प्रेजेंस रखनी पड़ेगी और हीट, बस ये सिंपल सिंबल है। अगर आपने ये इस्तेमाल किया तो यहां से क्या बन जाएगा जरा चेक कीजिए। फाइनली यहां से बन जाएगा जी आपके पास आइडोबेंजीन, सबको समझ में आता है। प्लस यहां से नाइट्रोजन गैस बाहर निकलेगा, ये तो है ही, सबको क्लियर है। सो, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि आइडोबेंजीन के लिए आपको के आई का इस्तेमाल करना है, सी यू बी आर और सी you C L के जैसा नहीं चलेगा आयोडीन के अंदर, क्लियर है, वहां से नहीं बनने वाला है, इससे नहीं बनेगा। और उसके बाद अगर आपको फ्लोरोबेंजीन बनाना है तो वहां पर भी आपका इनसे काम नहीं चलेगा, वहां पर एच बी एफ फोर का इस्तेमाल करोगे। एच बी एफ फोर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एच बी एफ फोर का इस्तेमाल करोगे तो यहां पर आपको फ्लोरोबेंजीन मिल जाएगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग है, यहां पर ध्यान से उसको देखिए, फ्लोरोबेंजीन बन जाएगा, प्लस में यहाँ नाइट्रोजन गैस बाहर निकलेगी, प्लस में यहाँ पर बी एफ थ्री ये बाहर निकलेगा, सबको समझ में आता है। और यहाँ पर ये सी एल है, ये H के साथ बना लेगा एच सी एल।
तो ये रिएक्शन है। ओवरऑल आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट ये कि हमारे पास यहाँ पर डायजोनियम सोल्ट है, उसका सी you C L से रिएक्शन कराओगे तो आपको क्या मिल जाएगा, chlorobenzene. C U B R से रिएक्शन कराओगे तो ब्रोमोबेंजीन, के आई से रिएक्शन कराओगे तो आइडोबेंजीन, और एच बी एफ फोर से रिएक्शन कराओगे तो फ्लोरोबेंजीन बनेगा। आपको इन चीजों पे गौर करना है, मैं यहाँ पर सबको राउंड कर देता हूं, ये इंपॉर्टेंट है। ये अगर आपको दिख जाए तो आप समझ जाएगा कि प्रोडक्ट क्या बनने वाला है। क्लियर होता है सब लोगों को? सो ये शॉर्ट में हम लोग कहेंगे हेलो एरीन्स की प्रिपरेशन का एक बहुत ही वंडरफुल मेथड हमने कंप्लीट किया है, और ये सैंडमेयर रिएक्शन तो आपके है भी। क्लियर होता है सब लोगों को? सो यहां पर सैंडमेयर रिएक्शन और हेलो एरीन्स का जो मेथड है, मेन मेथड, वो कंप्लीट हो गया है। क्लियर होता है सब लोगों को? फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो, ले लिया। सो, चलिए गाइस, आज का हमारा टॉपिक है हंसडीकर रिएक्शन और बाकी प्रिपरेशन मेथड्स। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं आपको क्लियर कर देता हूं, हंसडीकर रिएक्शन से सिर्फ हेलो एरीन्स ही नहीं बनाई जा सकती, आप इससे हेलो एल्केन्स भी बना सकते हैं। पर सवाल यह है कि फिर मैंने आपको हेलो एल्केन्स के टाइम पे हंसडीकर रिएक्शन क्यों नहीं पढ़ाई? क्योंकि हंसडीकर रिएक्शन से हेलो एल्केन्स की फॉर्मेशन अच्छी नहीं होती है, मतलब ज्यादा क्वांटिटी में नहीं होती है, एक्सपेरिमेंटली ऐसा देखा गया, इसलिए मैंने आपको वहां पे नहीं पढ़ाई और मैं आपको यहां पे पढ़ा रहा हूं क्योंकि हेलो एरीन्स की फॉर्मेशन ज्यादा क्वांटिटी में अच्छे तरीके से पॉसिबल है। किसके द्वारा? हंसडीकर रिएक्शन के द्वारा। बट मैं आपको यहां पे दोनों रिएक्शन कंपैरेटिवली बता दूंगा, हेलो एल्केन्स भी और हेलो एरीन्स भी, so don't worry about it. So चलिए फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम लोग चेक करते हैं यहाँ पे। देखिए हंसडीकर रिएक्शन में आपको क्या लेना पड़ता है, fatty acidic fatty acidic salt लेना पड़ता है सिल्वर का, ठीक है, fatty acidic salt of silver, acidic, ठीक है, सोल्ट ऑफ सिल्वर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सिल्वर मतलब एजी। हम एक एग्जांपल दे देता हूं आप लोगों को, क्योंकि हम लोग हेलो एरीन्स बना रहे हैं तो एरोमेटिक रिंग चाहिए, बेंजीन होना चाहिए, तो यहां पर fatty acidic salt of A G क्या निकलेगा, that is C six H five, acidic है तो मतलब सी डब्ल्यू और एजी। अब इसकी फॉर्मेशन आप कैसे कर सकते हो, इसकी फॉर्मेशन भी बहुत आसान है। देखिए जरा ध्यान से, अगर आप C six H five C W H ले लें, जिसको हम लोग बेंजोइक एसिड कहते हैं, और इसका रिएक्शन आप कराएं ए जी ओ एच के साथ, तो बहुत ही आसानी से यहां से देखिए ओ एच और ये H, क्योंकि ये एसिड है तो हाइड्रोजन देगा और ये बेस है तो ये O H देगा, यहां से एच टू ओ बाहर निकल जाएगा, निकल गया, और ये जो सिल्वर है वहां जाके अटैच हो जाएगा, तो आपके पास इसकी फॉर्मेशन हो गई। ये तो बहुत ही आसान था, C six H five C W A G. आपको बस fatty acidic salt of silver लेना है, जिसकी फॉर्मेशन आप ऐसे कर सकते हो, और ये बहुत ही आसान रिएक्शन थी जो I think आप लोगों को अभी समझ में आ गई होगी, ठीक है। सो अब यहां पर फैटी एसिडिक आपने सोल्ट लिया सिल्वर का, अब क्या करना है, तो देखिए बड़े ध्यान से, सबसे पहले मैं आप लोगों को रिएक्शन बताता हूं, फिर उसकी मैकेनिज्म बताऊंगा। अब यहां से सीन कुछ ऐसा है कि जैसे आप C six H five C O A G, ये जो एसिडिक का फैटी सोल्ट लिया आपने सिल्वर का, ठीक है, सो फाइनली आपको इसकी रिएक्शन किससे करवानी है, यहां पर मैं एरो पे कुछ लिख रहा हूं। एक तो आपको ब्रोमीन चाहिए, स्पेशली यहां पर आप जो हेलो एरीन बनाएंगे वो क्या होगी, that is bromobenzene होगी, बहुत इंपॉर्टेंट है। और आपको यहां पे C C L four plus heat, इसकी रिक्वायरमेंट आपको रहेगी। और C C L four plus heat itself says कि यहां पर जो रिएक्शन है बेसिकली वो कैसी है, रेडिकल टाइप रिएक्शन है, रेडिकल यहां पर जनरेट होंगे एट the end. उसको ध्यान से देखिएगा, मैं मैकेनिज्म के थ्रू आप लोगों को बताऊंगा। रेडिकल जनरेट, आप जब भी आपको देखिए C C L four plus एक हीट का सिंबल, तो आप समझ जाइएगा लास्ट में रेडिकल जनरेट होंगे, ठीक है, रेडिकल जरूर जनरेट होंगे इंटरमीडिएट के तौर पर। अब यहां से क्या बनेगा जरा चेक कीजिए, यहां पे बहुत ही सिंपल है, ध्यान से इसको देखिए। यहां पर एक तो C six H five B R यानी कि ब्रोमोबेंजीन बन जाएगा, सी ओ टू गैस यहां से बाहर निकलेगा। देखिए ये सी ओ टू गैस यहां से बाहर निकल रहा है, और ये जो सी सिक्स एच फाइव है वो एक ब्रोमीन को लेके क्या बनाएगा, ब्रोमोबेंजीन, और यहां पर एक सिल्वर एक ब्रोमीन को लेके क्या बनाएगा, ए जी बी आर. अब देखिए कितना आसान है, वैसे तो रिएक्शन काफी आसान है, ध्यान से उसको देखिए, बहुत सिंपल है। यहां से ये और एक ब्रोमीन, एक कंपाउंड बन गया, ठीक है, ये ये सी सिक्स एच फाइव और एक ब्रोमीन, तो ब्रोमोबेंजीन बन गया। सी ओ टू गैस यहां से बाहर निकल गया, लिबरेट हो गया, और सिल्वर यहां से एक ब्रोमीन को लेके ए जी बी आर बना रहा है। यहां पर जो आप यहां पर जो फैटी एसिड ले रहे हैं उसमें एक कम कार्बन का आपके पास हेलोएरीन तैयार हो रहा है। सबको समझ में आ गया, ये काफी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट है। अब सवाल है कि कैसे हुआ, इसकी मैकेनिज्म मैं आपको यहीं बता देता हूं, ध्यान से उसको देखिए। फर्स्ट ऑफ ऑल तो यहां पर सीन कुछ ऐसा है कि यहां पर आपने क्या किया है, यहां पे ध्यान से उसको देखिएगा, ये रहा एक ब्रोमीन और ये रहा दूसरा ब्रोमीन। बी आर जो टू आपने लिया है यहां पे रिएजेंट, वो अटैक करेगा इधर। अब ध्यान से उसको देखिए, ये बी आर क्या करेगा, देखिए यहां पर ये जो बी आर है, हमें तो पता है ना कि ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव होता है, तो इसकी पोलैरिटी की पॉजिटिव पोलैरिटी की वजह से यहां पर डाइपोल जनरेट होंगे, यहां पर नेगेटिव और यहां पर पार्शियल पॉजिटिव। सिंपल सी बात है, यहां से ए जी बी आर बाहर निकल रहा है, देखिए इसको ध्यान से। और यहां पर अब रेडिकल कैसे जनरेट होंगे मैं आपको आगे बताऊंगा। अभी अभी खेल किसके साथ है, अभी ब्रोमीन के साथ है, अभी सी सी एल फोर और हीट पिक्चर में आया ही नहीं है, इस चीज को समझ लीजिएगा। तो जब मैं बोलूं सी सी एल फोर और हीट पिक्चर में आया तो रेडिकल जनरेट होगा, इस चीज को समझ लीजिएगा ध्यान से। इसलिए मैं हर एक बात का जवाब दे रहा हूं। मैं यहां पर कब बोला था रेडिकल जनरेट होगा, जब सी सी एल फोर और हीट इस्तेमाल करोगे तब। सबको समझ में आ गया। अभी ब्रोमीन का खेल चल रहा है, सबसे पहले ब्रोमीन पिक्चर में आया, उसने ए जी बी आर की फॉर्म में यहां पर ए जी बी आर को बाहर कर दिया। तो यहां पर ये देखिए, ये प्लस किसका, ये माइनस जा रहा है ए जी के साथ, तो ये प्लस किसके साथ जाएगा, C six H five C W minus के साथ। समझ में आता है। तो फाइनली यहां पर क्या बन गया जरा चेक कीजिए, यहां पर बन गया सी सिक्स एच फाइव, यहां पर सी ओ, उसके बाद ओ, इस पे था नेगेटिव, सबको समझ में आता है, ठीक है। और फाइनली जरा ध्यान से इसको देखिए, क्योंकि ब्रोमीन खुद भी एक नॉन मेटल है, तो ये नॉन मेटल नॉन मेटल आपस में क्या करेंगे, कोवलेंट बॉन्ड बनाएंगे, इसलिए यहां पर माइनस का साइन नहीं आएगा। अब उसने अपने इलेक्ट्रॉन यहां पर शेयर कर लिए, समझिए इस चीज को, ये एक मेटल था, एक नॉन मेटल था, तो मैंने यहां पर माइनस और यहां प्लस लगाया था, क्योंकि मेटल टू नॉन मेटल कौन सा कम यहां पर बॉन्ड बनता है, आयनिक। लेकिन ब्रोमीन खुद भी नॉन मेटल है और ऑक्सीजन भी नॉन मेटल है, तो यहां पर शेयर करके बॉन्ड बनेगा कोवलेंट। क्लियर होता है। लेकिन मजे की बात यह है कि ये मोस्ट अनस्टेबल कंपाउंड है, ये बिल्कुल भी स्टेबल नहीं है। उसके पीछे का रीजन क्या है कि यहां पर ये जो इलेक्ट्रॉन है, ये जो ऑक्सीजन है, उसके पास लोन पेयर है, ब्रोमीन के पास तो यहां पर कितने लोन पेयर है, तीन तीन लोन पेयर है। तो बेसिकली यहां पर इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन होने लग जाता है तेजी से, इस वजह से ये अनस्टेबल कंपाउंड है। ध्यान से उसको देखिए, ये इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन होने लग जाता है बहुत ही तेजी से, जिसकी वजह से यहां पर क्या होता है, अनस्टेबिलिटी पैदा हो जाती है। अब इसकी इलाज क्या है, इसका इसका इलाज बहुत सिंपल है। देखिए ये भी जिद्दी है, ये भी जिद्दी है, ये हेलोजन है, ये ऑक्सीजन है, दोनों ही कैसे होते हैं, अच्छी खासी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है। हालांकि ब्रोमीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑक्सीजन से कम होती है, लेकिन आपने अभी क्या किया, सी सी एल फोर की प्रेजेंस रखी और हीट किया। जैसे आपने सी सी एल फोर की प्रेजेंस रख के हीट किया तो इन्होंने अपने अपने इलेक्ट्रॉन विड्रॉ कर लिए, इसने अपना किया, इसने अपना किया, समझ में आ गया। और यहां पर होमोलिटिक क्लीवेज हुआ, और जब विड्रॉ किया तो क्या बना जरा चेक कीजिए। यहां पर एक तो बना यहां पर सी सिक्स एच फाइव, ध्यान से उसको देखिएगा, सी सिक्स एच फाइव एक तो बन गया सी ओ, उसके बाद ओ का एक रेडिकल, ये बना ना, सबको दिखाई दे रहा है। और साथ में एक और रेडिकल तैयार हुआ, कौन सा, बी आर का रेडिकल। अब बहुत ध्यान से इसको देखिएगा, यहां पर दो रेडिकल तैयार हो गए हैं। अब देखिए सीन कुछ ऐसा है भाई, यहां पर अब आगे क्या होगा, अब बड़ी साफ तौर पे नजर आता है। थर्मोडायनेमिक थर्मोडायनेमिकली भी सोचो अगर आप ध्यान से, तो यहां से सी ओ टू गैस के लिबरेट होने के चांसेस बहुत अच्छे हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि गैस की एंट्रोपी ज्यादा होती है, ठीक है, एज कंपेयर टू यहां पर रेडिकल की फॉर्म में, उससे तो ज्यादा ही होगी, तो ये उसको पुश करेगा कि यहां से सी ओ टू गैस बाहर निकल जाए। ऐसा काम हमें बहुत बार किया है। देखिए सिंपल सी बात है, ऑर्गेनिक के अंदर जब आपको एच टू ओ का मॉलिक्यूल बाहर निकलता दिखे तो थर्मोडायनेमिक्स उसको सपोर्ट करती है, आप उसकी एंट्रोपी ज्यादा होती है तो एच टू ओ बाहर निकलता है। इसलिए यहां पर भी आप जरा गौर से सोचिए, सी ओ टू एक गैस होती है जिसके लिए एंट्रोपी पॉजिटिव होती है, गैस की एंट्रोपी पॉजिटिव होती है, तो यहां से सी ओ टू के निकलने के चांसेस बहुत अच्छे हैं, आराम से यहां से सी ओ टू गैस बाहर निकलेगी, समझ में आता है। और मजे की बात, इसको एक इलेक्ट्रॉन तो है ही, इसको एक इलेक्ट्रॉन और चाहिए, तो यहां पर होमोलिटिक क्लीवेज होने वाला है फिर से। और ये काम हम बहुत बार करेंगे, बहुत बार देखोगे, पॉलीमर्स में भी देखोगे, इवन ये आपने एंटी मार्कोवनिकोव रूल में भी देखा होगा सी ओ टू गैस का बाहर निकलना। जिसने एंटी मार्कोवनिकोव वाली वीडियो देखी उसको बड़े आसानी समझ में आएगा कि यहां सी ओ टू गैस बाहर निकलेगा। नहीं देखा है तो प्लीज आप जाके एक बार चैनल को विजिट करो और जरूर देखो। तो देखिए यहां पे सीन कुछ ऐसा है कि यहां पर सी ओ टू गैस एकदम थर्मोडायनेमिकली बाहर निकल सकती है क्योंकि एंट्रोपी इसको सपोर्ट कर रही है। तो यहां से होमोलिटिक क्लीवेज फिर से हुआ, इसने अपने अपने इलेक्ट्रॉन उठाए, तो जब इसने अपना एक इलेक्ट्रॉन उठाया तो इस इलेक्ट्रॉन के साथ उसने क्या किया, यहां से सी ओ टू गैस को बाहर निकाल दिया। आ गया समझ में? फिर क्या बचा जरा चेक करो, तो फाइनली बच गया हमारे पास सी सिक्स एच फाइव का रेडिकल और एक पीछे बी आर का रेडिकल भी बचा हुआ है।
अब आप खुद ही सोचो, ये एक इलेक्ट्रॉन लेके घूम रहा है, ये एक इलेक्ट्रॉन लेके घूम रहा है। अब जब आपस में एक एक इलेक्ट्रॉन लेके घूम ही रहे हैं तो क्या करें, आपस में बॉन्ड बना के किसकी फॉर्मेशन कर लें, सी सिक्स एच फाइव की, C six H five B R की फॉर्मेशन कर लें, वो ज्यादा अच्छा नहीं है। तो फाइनली आपका यहां पे क्या बन गया, सो फाइनली यहां पर हमारे पास हेलो एरीन्स की फॉर्मेशन हो गई। सो इस तरह से हेलो एरीन की फॉर्मेशन होती है। ठीक है, सबको समझ में आ गया। मतलब हेलो एरीन इसको क्या बोलेंगे, this is called bromobenzene. तो यहां पर ब्रोमोबेंजीन की फॉर्मेशन हो गई, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से उसको देख लीजिएगा, ब्रोमोबेंजीन की फॉर्मेशन हो गई। अब ये इस तरह से तो यहां पर हेलो एरीन्स की फॉर्मेशन होती है, किसके through, that is Hunsdiecker reaction. इसको कहते हैं हम लोग हंसडीकर रिएक्शन, और ये उसकी मैकेनिज्म है। क्लियर होता है। अब मैं आपको यही, मैंने आपसे थोड़ी देर पहले कहा था कि हंसडीकर रिएक्शन जो है हेलो एल्केन में भी यूज होती है, तो मैं आपको हेलो एल्केन भी बना के दिखाता हूं, don't worry about it. फटाफट से यही रिएक्शन है, इसी को मैं आपको हेलो एल्केन पे अप्लाई करके दिखाता हूं, और उसकी प्रॉब्लम भी आप लोगों को बता दिया है मैंने वैसे, लेकिन मैं आपको आगे और बता देता हूं। लेकिन इसके साथ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट है जो आप लोगों को अभी क्लियर करूंगा, लेकिन उससे पहले फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ये आपकी मैकेनिज्म रही और ये आपकी रिएक्शन रही। हालांकि रिएक्शन काफी आसान है, सबको समझ में आ गया। और आप ये काम केमिस्ट्री में बहुत बार करते हो, और इसीलिए कहता हूं जब आप जब जब आप मैकेनिज्म देखते हो आपको ऑर्गेनिक की समझ बढ़ने लगती है कि इसमें क्या होने वाला है। और फाइनली यहां पे एक कम कार्बन वाला आपको हेलो एरीन मिल रहा है। क्लियर होता है। हेलो एल्केन के साथ भी यही होगा। तो फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट लो, आगे चलते हैं उसके बाद ले लीजिए। सो, चलिए गाइस, अब हम लोग हंसडीकर रिएक्शन से हेलो एल्केन्स कैसी फॉर्म होती है उसको देख लेते हैं, और उसके साथ साथ एक एक्सेप्शनल केस बताऊंगा जिस पर से क्वेश्चन पूछा जाता है। सो, चलिए फटाफट से देखिए, अब हमें क्या करना है, हंसडीकर रिएक्शन से हेलो एल्केन्स की फॉर्मेशन देखनी है। मैंने आपको हेलो एल्केन के केस में क्यों नहीं बताया इसकी फॉर्मेशन का, हंसडीकर रिएक्शन का, क्योंकि इसकी फॉर्मेशन यानी कि क्वांटिटी अच्छी यील्ड नहीं होती है। तो आप इस चीज को लिख लीजिएगा, हंसडीकर रिएक्शन से हेलो एल्केन्स की क्वांटिटी अच्छी फॉर्मेशन नहीं होती है, जनरेशन अच्छा नहीं होता है, क्वांटिटी वाइज जनरेशन अच्छा नहीं होता है, इस वजह से हम लोग हंसडीकर रिएक्शन को वहां नहीं पढ़े थे। लेकिन हंसडीकर रिएक्शन में थोड़ा बहुत भी अगर जनरेशन होता है तो वहां होता तो जरूर है। तो इसका मतलब हमें क्या करना है, इसको देखना तो है ही, तो ध्यान से उसको देखिए। तो यहां पर क्या करना है, फर्स्ट फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमें यहां पर एलिफेटिक, यहां पर एसिडिक सोल्ट ऑफ सिल्वर लेना है। एलिफेटिक का मतलब आर कोई कार्बन चेन है, लंबी कार्बन चेन, आपको एसिडिक सोल्ट ऑफ सिल्वर लेना है, तो आपको R C W A G लेना है, बहुत आसान है। अब देखिए इसकी रिएक्शन आपको किससे करानी है, ब्रोमीन से करवानी है। प्रेजेंस किसकी रखनी है, सी सी एल फोर की रखनी है, और साथ में हीट की रखनी है। यही काम करना है। अब देखिए बहुत आसान है, यहां पर एक कम कार्बन का आपको हेलो एल्केन मिलेगा, मतलब इस आर और इस बी आर को जोड़ दें हम लोग तो क्या बन जाएगा, आर बी आर. क्लियर है सब लोगों को? तो यहां पर मैकेनिज्म सेम है, कोई फर्क नहीं है, ध्यान रखिएगा जो मैंने आपको पहले करवाया था। एक तो आर बी आर यहां पे फॉर्म हो गया।
उसके साथ यहां पर सी ओ टू गैस बाहर निकलेगा। क्लियर है? सो फाइनली ये सी ओ टू, देखिए ये आर बी आर, उसके साथ सी ओ टू बाहर निकल गया, ए जी और बी आर यहां से फॉर्म हुआ ए जी बी आर, जिसका पी पी टी नीचे बैठ गया, इसका प्रेसिपिटेशन बनना आसान होता है। तो ये सिंपल सा रिएक्शन है हेलो एल्केन के केस में। लेकिन यहां पर एक मजेदार एक्सेप्शन है जिसको मैं आपको यहां बताना चाहूंगा, ध्यान से उसको देखिए, और मैं आपसे कहूंगा कि उसको स्टार लगा के पर्टिकुलरली नोट डाउन कर लीजिए। मैं यहां पे आपको क्लियर करता हूं। अगर आपने ब्रोमीन, देखिए यहां पर क्लोरीन भी लिया होता तो आप आर सी एल बना सकते थे नो डाउट, लेकिन जब आपने अगर यहां पे देखो फ्लोरीन के केस में तो ये रिएक्शन होती ही नहीं है, तो ध्यान रखिएगा इसको। अगर आपने यहां पर R C double O A G लिया और रिएक्शन ब्रोमीन की जगह या फिर क्लोरीन की जगह आयोडीन से करवा दी, और सेम ही आपने यहां पर सी सी एल फोर की प्रेजेंस रखी है और हीट रखा है, ठीक है, तो यहां पर मजे की बात यह है कि यहां पर आर आई की फॉर्मेशन नहीं होगी। क्लियर है सब लोगों को? आर आई की फॉर्मेशन होने की बजाय यहां पर एस्टर बन जाता है, मतलब इसकी दो यूनिट और यहां पर एस्टर की फॉर्मेशन होने लगती है, मतलब क्या बनेगा R C double O R, इसकी फॉर्मेशन होने लगती है। इसलिए मैंने यहां पर दो यूनिट ले लिए और साथ में क्या निकलेगा, देखिए दो सिल्वर और दो आयोडीन, यहां पर ट्वाइस ऑफ एजीआई बाहर निकलेगा। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और ये दो यूनिट बाहर निकलेगी, ध्यान से इसको देखो। फाइनली ये बैलेंस केमिकल रिएक्शन, और मजे की बात है यहां पर एस्टर की फॉर्मेशन होती है, एस्टर की, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं इसको स्टार लगा रहा हूं, ये एक एक्सेप्शन है और इसको आपको कॉपी में नोट डाउन कर लेना है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। क्लियर होता है सब लोगों को? सो, ये यहां पर एक्सेप्शनल केस है जिसके बारे में पूछा गया है। अगर आपने गलती से भी आयोडीन ले लिया तो यहां पर एस्टर की फॉर्मेशन होगी, यहां पर कभी भी आपको हेलो एल्केन नहीं मिलने वाला। एरीन के केस में भी यही होता है। सो, यहां पर हमने क्या देख लिया, हर्न्सडीकर रिएक्शन और उसका एक्सेप्शनल केस भी देख लिया है। क्लियर होता है? आप ध्यान रखिएगा हर्न्सडीकर रिएक्शन को हम लोग स्पेशली हेलो एरीन के केस में इस्तेमाल करते हैं क्योंकि वहां पर फॉर्मेशन अच्छा होता है, लेकिन एल्केन के केस में ये होता तो है लेकिन फॉर्मेशन अच्छा नहीं है, लेकिन मैकेनिज्म वही है, कोई फर्क नहीं है। ये एक एक्सेप्शन केस है जिसको आपको ध्यान रखना है, और स्पेशली आप स्टार लगा लो कि आयोडीन के केस में यहां पर एस्टर की फॉर्मेशन होती है। बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और ये काफी बार पूछा जा चुका है। यहां पर गलती से लोग क्या करते हैं, हेलो क्या बनाने लगते हैं, हेलो एल्केन, जबकि एस्टर की फॉर्मेशन होगी। अब हम क्या करेंगे, बाकी बचे हुए दो एक दो फाइनली ऐसे मेथड और है जिसे आप हेलो एरीन बना सकते हैं, उनको भी मैं आप लोगों को फटाफट से बता देता हूं। तो देखिए कौन कौन से हैं, ताकि हमारे प्रिपरेशन वाले मेथड्स पूरे खत्म हो जाएं, ठीक है। सो देखिए कौन कौन से मेथड है। सो फाइनली एक मेथड ये कि आप सिंपल बेंजीन रिंग लें, ठीक है, और उसमें डायरेक्टली क्या कराएं, हेलोजिनेशन। डायरेक्ट हेलोजिनेशन मतलब आप मान लीजिए कि मैंने क्लोरीन ले लिया, डायरेक्ट हेलोजिनेशन का मतलब मैंने बेंजीन रिंग लिया, क्लोरीन लिया, लेकिन यहां पर आपको Fe की प्रेजेंस रखनी है जो कि लुईस एसिड होता है, ठीक है। F E C L three भी कई बुक्स में लिखा होगा, कोई फर्क नहीं पड़ता है, Fe या F E C L three कुछ भी लिखा हो, आपको डार्कनेस रखनी है और साथ में कोल्ड रखना है, ठीक है। कमरा डार्क होना चाहिए और कोल्ड होना चाहिए। ये कंडीशंस अगर आप रखते हैं Fe या F E C L three, तो यहां पर क्लोरोबेंजीन की फॉर्मेशन हो जाएगी। आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, इसको डायरेक्ट हेलोजिनेशन भी कहते हैं। सिंपल है, ये डायरेक्ट हेलोजिनेशन कहलाता है। क्लियर हो गया सब लोगों को? ये हो गया आपके पास फर्स्ट मेथड, एक्स्ट्रा में एक्स्ट्रा दे रहा हूं। सेकंड, एक आपके एनसीईआरटी में एक और मेथड लिखा है। मान लीजिए आप बेंजीन की जगह टोल्यूइन लेते हैं, ध्यान से इसको देखिए। आपने अगर यहां पर टोल्यूइन ले लिया होता, क्लियर होता है सब लोगों को, और यहां पर अगर आप डायरेक्ट क्लोरिनेशन करवाने की कोशिश कर रहे हैं तो यहां पर दो तरह के प्रोडक्ट मिलेंगे। यहां पर मैंने फिर से क्या Fe का प्रेजेंस रखा, डार्क रखा और कोल्ड रखा। ध्यान से इसको देखिए, इस केस में ध्यान से देखिए सी एच थ्री एक ऐसा ग्रुप है जो कि क्या है, बेसिकली प्लस are effect दिखाता है, इलेक्ट्रॉन्स को रिंग की तरफ पुश करता है। तो इस केस में फाइनली आपको मैंने एक यहां पर एक वीडियो बनाया था, जब एक ऐसा ग्रुप जो कि प्लस are effect दिखाए तो उससे कौन सा कौन सा पोजीशन बेंजीन रिंग पे एक्टिव हो जाता है जहां पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी ज्यादा होती है, एक तो ऑर्थो दूसरा पैरा। ये मैंने अलग से सेपरेट वीडियो बनाया था, शायद कुछ ही दिन पहले, पांच से सात दिन के अंदर ही वीडियो बना हुआ है, उसको जाके देखो और उसमें आपको मालूम पड़ेगा कि एक ऐसा ग्रुप जो कि इलेक्ट्रॉन्स को पुश करता है नीचे की तरफ, तो उस केस में हमारे पास ऑर्थो और पैरा पोजीशन वाले कंपाउंड बनते हैं। ये मैंने आपको बताया था। मेटा वाले कब बनते हैं? जब रिंग से इलेक्ट्रॉन को खींचा जाता है। तो सी एच थ्री एक ऐसा ग्रुप है जो इलेक्ट्रॉन्स को फेंकता है, तो इसका मतलब यहां दो तरह कंपाउंड बनेंगे, एक तो ऑर्थोक्लोरो, ध्यान से उसको देखिए, ऑर्थो पोजीशन पर क्लोरो, ऑर्थोक्लोरोटोल्यूइन बनेगा। ये देखिए ऑर्थो पोजीशन पे लगा दिया, इसके रिस्पेक्ट में ये ऑर्थो पोजीशन है, मैं लिख देता हूं now this is ortho और this one is para, this one is called meta. तो मेटा वाला तो नहीं बनेगा, ऑर्थो और पैरा वाला बनेगा। और साथ में यहां पर दूसरा वाला कंपाउंड मैं यहां बना देता हूं, और एक कौन सा बन रहा है, पैराक्लोरो, बहुत इंपॉर्टेंट है, पैराक्लोरोटोल्यूइन। तो इसका नाम मैं लिख देता हूं यहां पर, this is ortho, ठीक है, क्लोरो और टोल्यूइन, ठीक है, toluene, and this one is para chloro और फाइनली टोल्यूइन। तो ये इनके जनरल नेम है। क्लियर होता है? अब बचा हमारा एक छोटा सा लास्ट मेथड जो कि अगेन बहुत ही सिंपल है। अगर आप कमर्शियली चेक करना चाहो इंडस्ट्रीज के अंदर, सो इंडस्ट्रीज के अंदर जो मेथड इस्तेमाल किया जाता है हेलो एरीन बनाने का, स्पेशली क्लोरोबेंजीन बनाने का, क्योंकि क्लोरोबेंजीन का इस्तेमाल बहुत होता है, ठीक है। सो फाइनली क्लोरोबेंजीन इंडस्ट्रीज में कैसे बनाई जाती है, सिंपल है। आपको यहां पे क्या लेना है, सबसे पहले तो बेंजीन लेना है, सी सिक्स एच सिक्स ले लिया, साथ में आपको एच सी एल की प्रेजेंस रखनी है और ओ टू ऑक्सीजन रखते हैं वो साथ में।
मजे की बात यहां पर C U C L two, C U C L two, ठीक है, क्यूप्रिक क्लोराइड की प्रेजेंस रखी जाती है, एज अ कैटलिस्ट इस्तेमाल करते हैं इसको। तो उस केस में यहाँ क्या होगा, बहुत आसान काम है, ऑक्सीजन दो है ना, तो यहां से बेसिकली दो लगा देते हैं, यहां दो लगाते हैं। उसका रीजन है ऑक्सीजन दो है, पानी बाहर निकलेगा, क्लियर होता है। पानी के देखो एक वाटर के मॉलिक्यूल में एक ऑक्सीजन होता है, तो यहां पर दो ऑक्सीजन है तो इसका मतलब चार हाइड्रोजन चाहिए। तो देखिए यहां पर दो बेंजीन निकली, ऑब्वियसली यहां पर हर एक कार्बन के पास हाइड्रोजन तो है ही ना, तो एक हाइड्रोजन हटाओगे तो दो बेंजीन से दो हाइड्रोजन हटेंगे, दो हाइड्रोजन यहां से, दो हाइड्रोजन यहां से, और दो ऑक्सीजन यहां से। क्या बनाएंगे सबसे पहले तो दो वाटर के मॉलिक्यूल बाहर निकलेंगे, यस और नो। अब कुछ करना नहीं है, दो फिनाइल ग्रुप और दो क्लोरीन आपस में मिलके क्या करेंगे, फाइनली यहां पर दो फॉर्मेशन करेंगे, किसका, क्लोरोबेंजीन का। ये ले ली, यहां पर क्लोरोबेंजीन बन गया। और ये इंडस्ट्रियल मेथड है जो सबसे ज्यादा सूटेबल है और इसको इंडस्ट्रीज में इस्तेमाल किया जाता है। काफी इंटरेस्टिंग है। आज के वीडियो का जो हमारा सबक है ना सबसे इंपॉर्टेंट, वो है हंसडीकर रिएक्शन का ये एक्सेप्शनल केस, ठीक है। जब हम एस्टर की फॉर्मेशन, आगे एस्टर भी पढ़ना है तब भी मैं आपको ये चीज करवाऊंगा और स्पेशली उसके अंदर मैं आपको और भी डिटेलिंग कराऊंगा, लेकिन अभी यहां पर इतना जानना बहुत है और एक काफी इंटरेस्टिंग है, इसलिए मैंने यहां पर स्टार लगा दिया। अभी क्लियर है सब लोगों को? सो फाइनली हम लोगों ने यहां पे क्या कर लिया है, फॉर्मेशन के यानी कि प्रिपरेशन के किस किस के, हेलो एल्केन, हेलो एरीन, सबके मेथड हमने फिनिश कर दिए। क्लियर होता है सब लोगों को? सो, यहाँ पर प्रिपरेशन मेथड। अब हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक की तरफ आगे बढ़ने वाले हैं जो है केमिकल रिएक्शन, जिसमें हम लोगों को यहाँ पे S N one, S N two, E one, E two वो सब पढ़ना है। बहुत मजेदार है वो टॉपिक और एक्चुअल में वहीं से क्वेश्चन आते हैं। लेकिन उससे पहले ऑर्गेनिक को जितने चैप्टर आपने देखे हैं अभी तक, जितने लेक्चर अभी तक आपने देखे हैं, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट कौन सा था? सैंडमेयर रिएक्शन एरीन के केस में इंपॉर्टेंट था, ठीक है। जो भी नेमिंग रिएक्शन आपने फिंकलस्टाइन, स्वार्ट्ज, सैंडमेयर, ठीक है, ये जो रिएक्शन आपने पढ़ी है और इसके साथ इसके अलावा ये वाली हंसडीकर रिएक्शन, ठीक है। तो जो भी नेमिंग रिएक्शन है, मैं आप सबसे कहूंगा कि एक सेपरेट कॉपी लगा लो नेमिंग रिएक्शन के केस में। ये वीडियो थोड़ा छोटा होने वाला है क्योंकि प्रिपरेशन मेथड अभी खत्म हो गए और बचे नहीं, अभी केमिकल रिएक्शन के लिए हम लोग सेपरेट वीडियो बनाएंगे, इसलिए वीडियो थोड़ा छोटा रहेगा। So don't worry about it. अगली वीडियो मिलेंगे, केमिकल रिएक्शन करेंगे। लेकिन मैं आप सबसे कहूंगा कि नेमिंग रिएक्शन चाहे वो किसी भी चैप्टर की हो, अलग से कॉपी बना लो जिसके ऊपर टाइटल लगाओ नेमिंग रिएक्शन। और अभी आपने जितनी भी हेलो एल्केन हेलो एरीन में क्या पढ़ी है नेमिंग रिएक्शन, उसको फटाफट से वहां नोट डाउन करो। क्लियर होता है? सो, चलिए गाइस, हमारा आज का सबसे पहला टॉपिक है फिजिकल प्रॉपर्टीज। चलिए सबसे पहले लिखिए फिजिकल प्रॉपर्टीज, जैसा कि मैंने ऊपर मेंशन कर रखा है। पहले हम लोग फिजिकल प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे, फिर इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज की तरफ मूव करेंगे जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, चलिए first of all physical properties देखिए। सबसे पहला सबसे पहला हम इनकी बात करेंगे स्टेट की, ये कौन सी स्टेट में होते हैं, ध्यान से उसको देखिए। इनकी फिजिकल स्टेट कैसी होती है ये समझना है हमें। ये गैसियस स्टेट में होते हैं, लिक्विड स्टेट में होते हैं या फिर सॉलिड। तो देखिए बड़ी सिंपल सी बात है, जैसे जैसे मास बढ़ते जाएगा, कार्बन चैन बढ़ते जाएगी, मास बढ़ते जाएगा, इनका स्टेट भारी होते जाएगा। गैसेस सबसे हल्की होती हैं, फिर लिक्विड उससे भारी और सॉलिड सबसे भारी होते हैं। तो वो कैसे पता लगता है? जैसे जैसे वेट बढ़ने लगता है। तो कार्बन चेन का साइज जैसे जैसे बढ़ता रहेगा इनकी स्टेट भी चेंज होती जाएगी, gas to liquid to solid. ये सिंपल सी रूटीन वे होता है। तो ध्यान से इसको देखिए, जो आपकी लोअर, ध्यान से इसको देखिएगा, जो लोअर हेलो एल्केन्स होते हैं, ठीक है, लोअर हेलो एल्केन्स वो कैसे होते हैं? गैसियस स्टेट में होते हैं, गैसियस स्टेट में होते हैं। बड़ी सिंपल सी बात है, नॉर्मली आप भी सोच सकते हो। लोअर हेलो एल्केन्स इनके गैसियस स्टेट में होते हैं। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे आपको बता देता हूं, एग्जांपल दिया मैंने जैसे मिथाइल क्लोराइड, ठीक है, मिथाइल ब्रोमाइड, ये एग्जांपल मैं आप लोगों को दे रहा हूं। Ethyl chloride C two H five C L. जैसे जैसे इनका वेट बढ़ते जाएगा इनका स्टेट चेंज होते जाएगा, ठीक है। तो मैं यहां लिख देता हूं higher halo alkanes, higher halo alkanes, जो हायर हायर हेलो एल्केन्स होती हैं बेसिकली वो क्या होती हैं, या तो लिक्विड फॉर्म में होती हैं या फिर सॉलिड फॉर्म में चली जाती है। जैसे जैसे मास बढ़ते जाएगा बेसिकली ये लिक्विड टू सॉलिड फॉर्म में चली जाएंगी। लेकिन हेलो एल्केन्स की बात करी ना, what about halo arenes? देखिए हेलो एरीन्स की अगर हम लोग बात करें तो हेलो एरीन्स में तो already C six H five तो लगा है, मतलब कार्बन तो पहले से ही कितने हैं, छह। सबको समझ में आ गया। तो इनकी जो स्टेट होती है वो या तो लिक्विड है या फिर आगे जाके अगर आप कार्बन चैन और बढ़ा देते हो तो सॉलिड स्टेट में आ जाएगा, मतलब ये गैस स्टेट में अवेलेबल नहीं है। क्लियर होता है सब लोगों को? सब मास पे डिपेंड करता है। तो पहले तो हमने बात कर ली स्टेट की, lower halo alkanes gaseous state में, जबकि हायर हेलो एल्केन्स क्या होंगी, लिक्विड या फिर सॉलिड में। हेलो एरीन्स लिक्विड या फिर सॉलिड में होती है। चलिए दूसरी बात करते हैं। दूसरी बात हम इसकी करते हैं, यहाँ पर फिजिकल स्टेट में कलर की बात करते हैं, ठीक है। सो मैं यहां लिख देता हूं ऑलमोस्ट ऑल, लिख लीजिए, almost all halo alkanes, all halo alkanes, ठीक है, आर कलरलेस, इनका कोई कलर नहीं होता, are colourless in pure situation, ठीक है, इन प्योर सिचुएशन। ये प्योर सिचुएशन में जब आप इनको प्योर सब्सटेंस की तरह लेते हैं, बिल्कुल प्योर होने चाहिए, तो ये कलरलेस होते हैं। हाउएवर आप लिख लीजिए bromide and iodide, bromide and iodide, ठीक है, bromide and iodide shows colour, show colour, साथ में लिखते जाइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। Bromide and iodide shows colour in light. अगर आप इनको लाइट में यानी कि सनलाइट में या फिर नॉर्मल लाइट में खोल देते हैं तो ये कलर शो करने लगते हैं। सिंपल सी बात है। क्लियर हो गया? कलर के रिस्पेक्ट में तो आपको क्लियर है। तो हमने स्टेट और कलर की बात कर ली। Now will talk about taste. तो इनके टेस्ट की बात करते हैं, बेसिकली स्मेल कहेंगे हम लोग यहां पर, ठीक है, स्मेल यानी कि इसको हम लोग ऑर्डर कहते हैं, सो स्मेल या ऑर्डर कैसा होता है, तो यहां पर एक स्टेटमेंट आप लोग लिख लीजिएगा कि जितने भी वॉलेटाइल, ठीक है, वॉलेटाइल का मतलब जो गैसेस फॉर्म में होते हैं, सो, जितने भी वॉलेटाइल या फिर गैसेस फॉर्म में आपके पास हेलो एल्केन्स हैं, ठीक है, जितने भी हेलो एल्केन्स हैं बस उन्हीं का जो स्मेल है वो थोड़ा स्वीट होता है, बाकी किसी का स्मेल कुछ खास होता ही नहीं है। उनका स्मेल क्या होता है, स्वीट होता है, ठीक है, स्वीट स्मेल। जैसे कि आपने घर पे अगरबत्ती कभी जलाई हो तो उसकी कितनी स्मेल स्वीट होती है, तो वैसे ही इनकी जो स्मेल होती है वो स्वीट होती है। क्लियर हो गया। लेकिन वॉलेटाइल की जो गैसेस फॉर्म में होते हैं, जैसे कि मैंने एग्जांपल के तौर पे यहाँ लिखे हैं, तो उनकी स्वीट स्मेल होती है, बाकी की कोई कुछ खास ऑर्डर नहीं होता, खास स्मेल नहीं होती। तो यहाँ पर हमने बात की तीन चीजों की, स्टेट की, कलर की, स्मेल की। क्लियर होता है। अब हम और आगे चलते हैं, स्पेशल चीजों की तरफ मूव करते हैं। स्पेशल चीजों में सबसे पहले आता है melting point and boiling point. Melting point and boiling point, सबको समझ में आया? अब यहां पर जरा ध्यान से इसको चेक करिएगा, ज्यादातर melting point and boiling point जो है मोलर मास पे यानी कि van der Waals force of attraction पे डिपेंड करता है। बहुत सारे बच्चे जो इसमें कंफ्यूजन में रहते हैं, मैं आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड एक चीज बता रहा हूं, यहां पर आप ध्यान रखिएगा, इनकी जब भी आप बात करो तो आप किसकी बात करोगे यहां पर, van der Waals force of attraction, ठीक है, van der Waals force of attraction की बात करनी है। और मजे की बात, van der Waals force of attraction जो होते हैं बेसिकली वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं मोलर मास के। स्पेशली ये किसके बारे में बात करते हो, जब भी आप बॉइलिंग पॉइंट का कंपैरिजन कर रहे होते हो ना, तो आपको इस फैक्टर को देखना होता है। क्लियर हो गया? Specially I am talking about specially, ऐसा क्यों है, आपको करना क्या है जरा सोचिए, सोचने के बाद आप जरा इसके ऊपर गौर करिएगा। आपको बॉइल करना है, बॉइल का मतलब क्या है, लिक्विड से गैसेस फॉर्म में लाना है। अब लिक्विड से गैसेस फॉर्म में बॉन्ड नहीं टूटेंगे, यहां पर एटॉमिक इंटर एटॉमिक बॉन्ड नहीं टूटेगा, इस चीज को समझें। इंटरमॉलिक्यूलर बॉन्ड तोड़ने हैं आपको, ये बहुत फर्क है। आप इंटर एटॉमिक और इंटरमॉलिक्यूलर बॉन्ड का मतलब क्या होता है, देखो इंटर एटॉमिक बॉन्ड का मतलब तो ये हो गया कि आप यहां पर सी टू एक्स बॉन्ड, इसको इंटर एटॉमिक बॉन्ड बोलते हैं, ठीक है। So this is called inter atomic bond, जहां पर यहां पर कार्बन जो एक्स से बॉन्ड बना रहा है और कार्बन जो हाइड्रोजन से बॉन्ड बना रहा है, इसको इंटर एटॉमिक बॉन्ड बोलते हैं। लेकिन ये पूरा का पूरा एक मॉलिक्यूल है जो अपने दूसरे मॉलिक्यूल के साथ इंटरमॉलिक्यूलर बॉन्ड बना रहा होता है। क्लियर हो गया सब लोगों को? इंटरमॉलिक्यूलर बॉन्ड बना रहा होता है, ठीक है, जिसकी वजह से ही तो ये क्या है, लिक्विड फॉर्म में। लिक्विड फॉर्म में कैसे आएगा, जब दो मॉलिक्यूल के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हो तो वो लिक्विड फॉर्म में है। अगर आपने ये दो मॉलिक्यूल के बीच का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन तोड़ दिया तो किसमें चला जाएगा, गैसेस फॉर्म में। अकल लगाओ, दिमाग जितना लगाओगे उतनी चीजें आसान हो जाएंगी। इसका मतलब आपको बॉइलिंग पॉइंट के केस में स्पेशली क्या देखना होता है, van der Waals force of, इनको van der Waals force of attraction बोलते हैं बाय the way, ये भी क्लियर होना चाहिए। इंटरमॉलिक्यूलर बॉन्ड को या इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को van der Waals force of attraction बोलते हैं, ये इलेवेंथ क्लास में आपने पढ़ा होगा।
और ये van der Waals force of attraction सीधे सीधे मोलर मास पे डिपेंड करता है। जितना ज्यादा मोलर मास उतना ही भारी और उतने ही ज्यादा ये पास होंगे, सिंपल सी बात है। क्लियर हो गया सब लोगों को? सो फाइनली यहां पर मोलिकुलर मास जैसे जैसे बढ़ता जाता है इनका बॉइलिंग पॉइंट वैसे वैसे बढ़ता जाता है। तो आप लिख लो, सिंपल सी बात है यहां पर कि मोलिकुलर मास बढ़ेगा तो बॉइलिंग पॉइंट भी इंक्रीज होने लगता है, ठीक है। एंड इन this case यहां पर आप स्टेटमेंट लिखो नोट लगा के दैट ये जितने भी हेलो एल्केन्स हैं, ठीक है, जिस आपने यहां हेलो एल्केन्स जितने भी यहां फॉर्म किए हैं उनके कुछ ना कुछ पेरेंट होंगे। पेरेंट का सेंस क्या है जरा चेक करो। आप जरा सोचो कि आपने यहां पर C H three C L कैसे बनाया होगा। आपने एक हाइड्रोजन हटा के Cl लगाया है तो इसका पेरेंट कौन है? C H four methane. इसका भी पेरेंट कौन है? मीथेन। आपने हेलोजिनेशन करा के Cl और Br लगाया, हाइड्रोजन हटा दिया। आता है सबको समझ में? या whatever be the preparation method, आपने इसी पेरेंट से बनाया होगा ना इनको। तो इस पेरेंट को देखते हुए ये तो भारी है दोनों के दोनों, और अगर भारी है तो जरा खुद से सोचो ना कि यहां पर मोलर मास किसका जा रहा है, इसका तो सोलह ही है, जबकि यहां तो हाइड्रोजन हटा के आपने क्लोरीन लगा दिया और क्लोरीन का मोलर मास होता है थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, ये तो उससे भारी हो गया। तो अगर ये भारी है तो इसका मोलर मास अपने पेरेंट से ज्यादा होगा। यस और नो, सिंपल सी बात है। तो यहां पर नोट लगा के लिखो all haloalkanes are heavier, are heavier, ठीक है, heavier as compare to, as compare to its parent, its parent, parent hydrocarbon. जो इनके पेरेंट हाइड्रोकार्बन होते हैं वो क्या होते हैं बेसिकली, इनसे हल्के होते हैं, मतलब ये उनसे भारी होते हैं। तो इसका मतलब क्या हो गया, so their melting and boiling point, melt में भी ऐसा ही है, melting and boiling point are higher, ठीक है, higher as compare to, as compare to, as compare to their parent. अब देखिए बहुत ही सिंपल सी बात है, क्लियर हो गया। स्पेशली यहां पर हम लोग मेल्टिंग पॉइंट का सेंस क्या है जरा सोचो, आप सॉलिड से किधर लेके जा रहे हो, लिक्विड में। जितना मास ज्यादा होगा उतनी ज्यादा हीट देनी पड़ेगी ताकि वो सॉलिड से लिक्विड में आए। हालांकि मेल्टिंग पॉइंट में एक और फैक्टर को काउंट करते हैं, वो होता है क्रिस्टल लैटिस की सेटिंग, ठीक है, या क्रिस्टल लैटिस में वो कैसे फिट हो रहा है, क्लियर होता है। सो, वो चीज अलग है, उसको हम लोग अलग तरीके से, लेकिन यहां पर जरूरत नहीं है उस फैक्टर को काउंट करने की। तो यहां पर सिर्फ एक ही फैक्टर यहां पर चलेगा, कौन सा, मोलर मास। क्लियर होता है। क्रिस्टल के अंदर आपको पता होगा जितना फिट यहां पर मॉलिक्यूल होता है क्रिस्टल लैटिस के अंदर, उतना ही ज्यादा आपको एनर्जी देनी पड़ेगी उसको तोड़ने के लिए। तो मेल्टिंग पॉइंट में एक और फैक्टर होता है, सबको समझ में आ गया, क्रिस्टल में कितना वो मॉलिक्यूल फिट है, वो हम आगे इस फैक्टर को इस्तेमाल भी करेंगे जब हम बेंजीन के हेलो एरीन्स पढ़ रहे होंगे, तब मैं आपको बताऊंगा। लेकिन ये बहुत ही स्पेशल है, यहां पर ध्यान दो बेसिकली कि आपको सिर्फ यहां पर मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट के लिए एक ही फैक्टर को देखना है और वो है उनका मोलर मास।
और van der Waals force of attraction या फिर van der Waals force of attraction को देख लो, और van der Waals force of attraction molar mass के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं। क्लियर हो गया। और फाइनली यहां पर पहला हमने स्टेटमेंट लिख लिया कि यहां पर ये अपने पेरेंट से भारी होते हैं, तो इनका इनका melting point and boiling point अपने पेरेंट से ज्यादा होगा। अब यहां पर उसके बाद हम लोग आगे चलते हैं, एक छोटी सी स्टेटमेंट और लिखाता हूं। जैसे जैसे आप ब्रांचिंग करते हैं बेसिकली वैसे वैसे बॉइलिंग पॉइंट घटने लगता है। इसको समझें, मैं मान लेता हूं कि यहां पर चार कार्बन का यहां पर क्या बनाया आपने, कोई हेलो एल्केन तैयार किया, तो इसको बोलेंगे, जरा ध्यान से देखो, this is N, ठीक है, ये एन यानी कि स्ट्रेट चेन है, तो यहां पर क्लोरो लिख सकते हैं क्योंकि पहली पोजीशन पे क्लोरो लग रहा है, सो this is chloro. उसके बाद ब्यूटेन, यही हुआ ना, क्लोरोब्यूटेन बोलेंगे, सही है। लेकिन अगर मैंने ब्रांचिंग करनी चालू कर दी, इसको ब्रांच में डाल दिया, जरा ध्यान से इसको देखो, यहां पर इस तरह से ब्रांचिंग कर दी, तो देखो चार कार्बन हो गए और एक क्लोरीन, इस तरह से लगा दिया। अब देखो यहां पर दोनों का फॉर्मूला सेम है, लेकिन इसकी स्ट्रक्चर अलग है, इसकी स्ट्रक्चर अलग है। ये एक दूसरे के लिए क्या है, आइसोमर्स हैं। कार्बन की बाकी वैलेंसी आप हाइड्रोजन से पूरी कर लेना। तो यहां पर this is straight chain, this is branches. आपने क्या किया, बाकी कार्बन को इस कार्बन के साथ ब्रांचेस में लगा दिया, तो यहां पर क्या हुआ, सरफेस एरिया कम हो गया। जरा सोचो, अब ये सरफेस एरिया कम हो गया और यहां पर सरफेस एरिया अच्छा खासा था इस मॉलिक्यूल का, बात समझ में आ गया। तो जैसे ही सरफेस एरिया कम हो गया, इसका बॉइलिंग पॉइंट भी कम हो जाएगा, क्योंकि कम टेम्परेचर पे ये बॉइल हो जाएगा। तो ये बड़ी सिंपल सी बात है, आप हमेशा याद रखिएगा कि जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो बेसिकली ब्रांचिंग के एंटी प्रोपोर्शन होता है। आप ब्रांचिंग करते जाओगे तो बॉइलिंग पॉइंट घटने लगेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर कोई पूछे कि स्ट्रेट चैन और इसमें से कौन ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट रखता है, तो इसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होता है। सिंपल, स्ट्रेट फॉरवर्ड, सबको समझ में आ गया। तो यहां तक आप फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद आगे चलेंगे। सो ले लीजिए, फटाफट से ले लीजिए। सो गाइस, हम लोग बात कर रहे थे यहां पर melting point and boiling point की, और अभी मैंने आपको बताया कि जैसे जैसे आप कार्बन चेन में ब्रांचेस करते जाएंगे, ठीक है, वैसे वैसे बॉइलिंग पॉइंट घटते जाएगा, क्योंकि सरफेस एरिया कम होने लगता है। उसी एग्जांपल को मैं आपको क्वेश्चन के तौर पे करवाता हूं। जैसे कि मान लीजिए कि किसी क्वेश्चन में आपको इस तरह से तीन मॉलिक्यूल्स दिए, एक क्वेश्चन ले लेते हैं फटाफट से। एक क्वेश्चन में आपको तीन मॉलिक्यूल्स दिए, पहला मॉलिक्यूल ए है और वो कुछ ऐसा है कि वहां पर चार कार्बन लगे बिल्कुल स्ट्रेट चेन में और एक यहां पर हेलोजन लगा हुआ है। आपको बी मॉलिक्यूल दिया है, वो कुछ ऐसा है कि आपने अब क्या कर दिया है, चार में से एक कार्बन हटा के फाइनली आपने ब्रांच में लगा दिया। अभी देखो इनका फॉर्मूला, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम ही होगा, यहां भी चार है, यहां भी चार है, क्लोरीन और क्लोरीन सेम है। उसके बाद सी में आपने क्या किया कि एक और कार्बन को ब्रांच में लगा दिया, इस तरह से दिखाई दे रहा है सब लोगों को। अब देखिए सबके फॉर्मूले सेम है, लेकिन यहां पर सीन क्या है, यहां पर सरफेस एरिया है जी इतना, आया समझ में? अभी मैं रूटीन वे से बता रहा हूं। यहां पर सरफेस एरिया है जी इतना, दिखाई दे रहा है सब लोगों को, और यहां पर सरफेस एरिया देखिए और भी कम हो गया। तो जैसे जैसे आप ब्रांचिंग करते जाते हैं सरफेस एरिया घटने लगता है। तो अगर कोई आपसे यहां पर बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर पूछे तो ऑर्डर ऑफ बॉइलिंग पॉइंट क्या आएगा? ऑर्डर ऑफ बॉइलिंग पॉइंट तो बहुत ही आसान है, क्या करना है, जैसे जैसे ब्रांचेस बढ़ रही है बॉइलिंग पॉइंट घटने लगता है। तो सबसे ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट ए का, फिर उसके बाद बी का, और सबसे कम किसका होएगा, सी का। अब इस चीज को समझें कि यहां पर आपको ये बॉन्ड नहीं तोड़ने हैं बॉइल करते टाइम, आपको सिर्फ यहां पर इंटरमोलिकुलर बॉन्ड को तोड़ना है। बच्चे समझ ही नहीं पाते हैं, ध्यान रखिएगा इस चीज को, हमें इससे मतलब नहीं है, हमें इससे मतलब है, तभी तो ये बॉइल होगा जब मॉलिक्यूल आपस में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन उनमें कम हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन के तौर पे आपको करवाया, थोड़ी समझ बढ़ाइए तो आसानी से सवाल होने लगेंगे। एक और क्वेश्चन, मैंने आपसे अभी थोड़ी देर पहले कहा था कि मेल्टिंग पॉइंट, जब आप मेल्टिंग पॉइंट की काउंटिंग करते हैं तो वहां पर एक और फैक्टर काउंट करते हैं, उसकी पैकिंग कैसी है, मॉलिक्यूल्स आपस में किस तरह से फिट है। मेल्ट का मतलब क्या है, सॉलिड से लिक्विड में जाना। अगर कोई मॉलिक्यूल्स आपस में अच्छे से फिट है, इसका मतलब वो सॉलिड में होंगे, क्रिस्टल बना रहे हैं। आप उस फिटिंग को तोड़ दीजिए, फिटिंग टूटेगी, वो अपने आप लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा। समझ में आया? सो जरा ध्यान से इसको देखिए, उसके क्वेश्चन कैसे होते हैं। मैं आपको यहां पर एक क्वेश्चन कराता हूं। सपोज करते हैं हमारे यहां पर वो सवाल पूछा जाता है हेलो एरीन्स के केस में। सपोज करते हैं कि हमने यहां पर टोल्यूइन लिया। जब आप टोल्यूइन लेंगे तो अब यहां पर इसकी ऑर्थो, मेटा और पैरा पोजीशंस आपको दिखने लगेगी। आता है समझ में? इसके रिस्पेक्ट में ये ऑर्थो पोजीशन क्लियर है, ये मेटा पोजीशन और ये हमारी पैरा पोजीशन है। अब मैंने यहां पर, क्योंकि हम तो हेलो एरीन्स की बात कर रहे हैं, मैं मान लेता हूं यहां पर ध्यान से इसको देखिएगा, ये पोजीशन को मैं यहां से हटा देता हूं, आप समझ ही गए होंगे। मान लो ऑर्थो पोजीशन में मैंने क्लोरीन लगा दिया, एक तो ये है, और एक मैंने यहां पर जरा ध्यान से इसको चेक करिएगा, यहां पर मैंने सी एच थ्री तो यहां लगा ही रखा है, अब मैंने मेटा पोजीशन पे लगा दिया है। दूसरा कंपाउंड ये है, ये ए मान लेते हैं, ये बी मान लेते हैं, और एक सी कंपाउंड और है, वो कौन सा है, पैरा वाला। आता है समझ में? यहां पर सी एच थ्री लग रहा है और बिल्कुल नीचे मैंने क्लोरीन लगा दिया, तो यहां पर ये ऑर्थो वाला हो गया, मैं लिख देता हूं this is O, clear है, ऑर्थो, ये ऑर्थो वाला हो गया, ये कौन सा है, मेटा वाला, और ये कौन सा है, पैरा वाला। अब पूछे इनके लिए मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर बताओ, तो बहुत ही आसान है, ठीक है। मैं आपको वैसे कुछ चीजें क्लियर कर देता हूं और इसको आप ध्यान रखिएगा। सबसे पहले हम लोग बॉइलिंग पॉइंट के ऑर्डर की बात कर लेते हैं। इनके बॉइलिंग पॉइंट के ऑर्डर की बात देखिए, सबके फॉर्मूले सेम है, सिर्फ आपने क्लोरीन की पोजीशन चेंज करी और कुछ नहीं। तो यहां पर एक बार यहां पर ऑर्थो पे लगा दिया, ठीक है, यहां पर एक बार आपने मेटा पे और एक बार पैरा पे, और तो कुछ चेंज नहीं किया, फॉर्मूला तो सेम ही है। तो देखो इनका बॉइलिंग पॉइंट जो होता है ना ऑलमोस्ट आसपास होता है, नियरली इक्वल, ठीक है, नियरली इक्वल, ऑलमोस्ट आसपास होता है, नियरली इक्वल होता है इनका बॉइलिंग पॉइंट। नियरली इक्वल मतलब एकदम सेम नहीं है, नियरली इक्वल है। जो डेटा है ना, आप एन सी ई आर टी से उठा के देखिएगा, इनका डेटा कौन सा, स्पेशली बॉइलिंग पॉइंट का बहुत आसपास मिलेगा आपको। लेकिन फिर भी अगर आपको इनको ऑर्डर में लगाना पड़ जाए तो बॉइलिंग पॉइंट जो है ना वो ऑर्थो वाले का सबसे ज्यादा होएगा, उसके बाद पैरा वाले का, और फाइनली लीस्ट होएगा मेटा वाले का। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप जाके एक बार एन सी ई आर टी खोल के डेटा देख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। बट नियरली इक्वल, मतलब अगर मैं कहूं कि इसका ऑर्थो वाले का टू फिफ्टी है तो इसका होगा टू फोर्टी फाइव, समझ में आता है, और इसका टू फोर्टी, मतलब एक आइडिया दे रहा हूं आपको, आया सबको समझ में? तो बहुत ही कम माइन्यूट सा फर्क होता है, बहुत ही कम, तीन से चार या पांच डिग्री का मैक्सिमम, सबको समझ में आता है। सो, यहां पर नियरली इक्वल, लेकिन what about melting point, क्योंकि सवाल यहां पर बॉइलिंग पॉइंट से नहीं पूछा जाता है, यहां पर सवाल पूछा जाता है मेल्टिंग पॉइंट के केस में। तो देखिए जो यहां पर अच्छे से फिट हो जाए वो मॉलिक्यूल कौन सा है। तो देखिए ये जो है ना अपने क्रिस्टल लैटिस में, क्योंकि ये सिमेट्री है यहाँ पे, देखो एक ऊपर और एक नीचे, सिमेट्री होने की वजह से पैरा वाला आसानी से बहुत अच्छे तरीके से दूसरे मॉलिक्यूल से फिट हो जाता है। आया समझ में? सो पैरा सिमेट्री होने की वजह से इसकी पैकिंग बहुत अच्छी होती है। खुद से इमेजिन करके देखो, क्योंकि ये सिमेट्रिकल है तो इसकी पैकिंग करनी आसान है। अगर ऐसी ईंटें दे दे आपको तो आपके लिए आसान होगा कि इन ईंटों से आप क्या कर सको, बराबर उनको लय में लगा सको। समझ में आता है? ऊपर नीचे से ये सिमेट्री है, एक ऊपर एक नीचे, यहां से खाली है। लेकिन इनको इन इस तरह की ईंटों को, ईंटों मतलब ब्रिक्स को, इस तरह की ब्रिक्स को अरेंज करने में प्रॉब्लम होगी क्योंकि ये सिमेट्रिकल है ही नहीं। यहां से जरा ध्यान से उसको देखो तो इसमें पैकिंग बड़ी अच्छी होगी। इसका मतलब जिसमें पैकिंग अच्छी उसका मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा, क्योंकि वो टाइटली पैक्ड होंगे। तो आप ध्यान रखिएगा ऑर्थो पैरा मेटा के अंदर यहां पर बॉइलिंग पॉइंट का अगर ये ऑर्डर था तो यहां पर पैरा का मेल्टिंग पॉइंट सबसे ज्यादा होता है, उसके बाद ऑर्थो का नंबर आ रहा है और मेटा का सबसे कम होता है। ये देखिए मेटा का तो बॉइलिंग पॉइंट भी कम है और मेल्टिंग पॉइंट भी कम है। ध्यान रखिएगा यहां पर सिर्फ यहां पर स्विचिंग हो रही है, पैरा का मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा, ऑर्थो का कम, तो यहां पर ऑर्थो का ज्यादा और पैरा का कम, किसमें, बॉइलिंग पॉइंट में। अगर ये ऑर्डर आपको याद होगा इसका मतलब वो चार नंबर का क्वेश्चन हो गया। और ये सवाल बहुत बार जनरली पूछा जाता है। देखो फिजिकल प्रॉपर्टीज लोग इग्नोर कर देते हैं, फिजिकल प्रॉपर्टीज में फ्री के चार नंबर होते हैं। अगर आप ढंग से देख पा रहे हैं तो आप बहुत आसानी से यहां पर ऑब्जर्व कर रहे होंगे कि क्वेश्चन लिटरली अगर नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन, क्योंकि आपको पता है neet चाहे जेई दोनों में नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन भी आता है, जरूरी नहीं कि सारे न्यूमेरिकल ही भरे हों, ज्यादातर बच्चे न्यूमेरिकल के पीछे लगे रहते हैं, सिंपल क्वेश्चन पे फोकस करते ही नहीं है। और ये सिंपल क्वेश्चन में चार मार्क फोकस फोकट के होते हैं, सीरियसली बता रहा हूं, सिर्फ नॉलेज बेस है। अगर आपको नॉलेज है तो फटाफट आंसर कर दोगे। और ये मेल्टिंग पॉइंट का ऑर्डर तो बहुत बार पूछा गया, आप अपनी बुक्स उठा के देखो, मैं स्टार लगा देता हूं, ये क्वेश्चन तो बहुत बार पूछा गया है। इवन एन सी ई आर टी से चेक करो, आपको डेटा से मालूम भी पड़ जाएगा। यहां पर जो डेटा है ना उसमें डिफरेंसेस भी अच्छे खासे हैं। तो ये हमारे पास बॉइलिंग पॉइंट वाला फैक्टर और मेल्टिंग पॉइंट वाला फैक्टर खत्म हो गया। अब नेक्स्ट जो फिजिकल प्रॉपर्टी है वो है सॉल्युबिलिटी, और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सॉल्युबिलिटी की बात करते हैं कि कितने सॉल्युबल है। स्पेशली सॉल्युबिलिटी की बात किसमें करते हैं, पानी में।
बहुत इंटरेस्टिंग है कि पानी में घुलते हैं या नहीं घुलते, यही सवाल है ना। तो क्यों? क्योंकि पानी को हम लोग यूनिवर्सल सॉल्वेंट बोलते हैं, उसकी डाइलेक्ट्रिकल स्ट्रेंथ अच्छी होती है। अब देखो मजे की बात, इनकी सॉल्युबिलिटी की बात करें, इनकी हेलो एल्केन्स की, तो देखिए हेलो एल्केन्स की खास बात क्या है, आपको पता है, आपको इनिशियल क्लासेस में पढ़ाया गया होगा कि पोलर आसानी से पोलर में घुलता है और नॉन पोलर आसानी से नॉन पोलर में घुलता है। ये एक एक्सेप्शन है, बहुत मजेदार है। जो जैसा दिखता है वो वैसे में घुलने की कोशिश करता है। यही सोच, यही पढ़ा होगा आपने, पोलर आसानी से पोलर में, जैसे कि नमक, नमक पोलर होता है, सॉल्ट जिसको हम लोग टेबल सॉल्ट भी कहते हैं, N A C L, इसमें पॉजिटिव होता है एक नेगेटिव होता है, वो पानी में आसानी से घुल जाता है क्योंकि पानी खुद भी पोलर होता है। आया समझ में? तो यहां पर देखो मजे की बात, ये एक एक्सेप्शन है। ऐसा क्यों? क्योंकि यहां पर देखिए, यहां पर पोलैरिटी जनरेट होती है, हमें पता है कि X की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अच्छी खासी है, तो इस पे पार्शियल नेगेटिव और इस पे पार्शियल पॉजिटिव। इसलिए मैंने कहा था कि केमिस्ट्री, फिजिक्स और साइंस में क्या कुछ भी पत्थर की लकीर नहीं है, एक्सेप्शन होगा ही होगा और उसको एक्सेप्ट करना सीखो। आता है समझ में? अब मजे की बात देखो, यहां पर डाइपोल जनरेट होते हैं, अच्छी खासी पोलैरिटी है, उसके बावजूद भी वाटर में इनसॉल्युबल होते हैं। लिख लो now these are water insoluble, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये वाटर इनसॉल्युबल होते हैं। ऐसा नहीं है कि डाइलेक्ट्रिकल स्ट्रेंथ हो तो वाटर में सॉल्युबल हो जाएंगे। वाटर में सॉल्युबल होने का सेंस क्या है? आपको क्या करना पड़ेगा, पानी के खुद के, आपको पता है वाटर में दो मॉलिक्यूल्स जो हैं वो आपस में हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़े रहते हैं। ये देखिए, आपको करना क्या है सॉल्युबिलिटी बनाने के लिए, अब जरा सोचिए, ये आपस में किसे, सॉरी यहां पर हाइड्रोजन से बॉन्ड दिखाना था, मैं यहां पर हाइड्रोजन से बॉन्ड दिखा देता हूं। ये देखिए, तो यहां पर इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है दो पानी के मॉलिक्यूल्स के बीच में, इसको हाइड्रोजन बॉन्ड बोलते हैं। आप थोड़ा सा अक्ल लगाएंगे तो आपका दिमाग खुलने लगेगा कि देखो ऐसा ऐसा भी होता है। अब देखिए, अगर प्योर वाटर है तो यहां पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती होगी, यहां पर किस किस के बीच में, दो मॉलिक्यूल्स के बीच में। अब आप चाहते हो कि आर एक्स इसमें घुस जाए और इसमें मिक्स हो जाए, तो ये मॉलिक्यूल को क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो इनके इंटरमॉलिक्यूलर बॉन्ड, हाइड्रोजन बॉन्ड को तोड़ना पड़ेगा। ये इंटरमॉलिक्यूलर बॉन्ड है, ये van der Waals force of attraction के अंदर आते हैं। क्लियर हो गया? सो, यहां पर इसको लंदन फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी कहते हैं। आपको स्पेशली इसको तोड़ना होगा और एक मॉलिक्यूल यहां पर आके इनमें से किसी से जुड़े, इनफैक्ट दोनों से यहां पर बॉन्डिंग बनाए, ये काम करना होगा। तो मतलब आपको मॉलिक्यूलर बॉन्ड तोड़ना भी पड़ेगा इंटरमॉलिक्यूलर, और उसको आके यहां जुड़ना भी पड़ेगा। क्लियर होता है उस मॉलिक्यूल को, लेकिन उसमें एक सक्षम नहीं है, बेसिकली इतनी एनर्जी उसके पास है नहीं कि इसको तोड़ पाए। क्लियर होता है? क्योंकि ये स्ट्रेंथ बहुत अच्छी है और खुद आके जुड़ पाए। क्लियर होता है? तो इतनी एनर्जी उसके पास है नहीं, इस बॉन्ड फॉर्मेशन में इतनी एनर्जी प्रोड्यूस ही नहीं होती है, इस वजह से ऐसा प्रॉब्लम आता है। तो ये वाटर में इनसॉल्युबल होते हैं। क्लियर होता है? हालांकि ये सारे के सारे ये सारे के सारे जो नॉन पोलर सॉल्वेंट होते हैं, नॉन पोलर सॉल्वेंट, उनमें सॉल्युबल होते हैं। नॉन पोलर सॉल्वेंट, अगर पोलर में नहीं घुल रहा है इसका मतलब वो नॉन पोलर में घुलेगा, जैसे कि सी सी एल फोर उसमें घुल सकता है, बेंजीन, ये नॉन पोलर सॉल्वेंट होते हैं और इनमें आसानी से घुल जाता है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि अगर आपको नहीं पता है तो आप गलत ही आंसर करके आओगे, क्योंकि यहां पर पोलैरिटी दिख रही है, इस वजह से आप बोलोगे वाटर में सॉल्युबल होता है, लेकिन नहीं, ये वाटर में इनसॉल्युबल है, इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब लास्ट पॉइंट जिसपे सवाल पूछे जाते हैं वो है डाइपोल। डाइपोल मोमेंट का ऑर्डर बहुत ही इंटरेस्टिंग है और मैं आपसे कहूंगा कि यहां पर डाइपोल मोमेंट का ऑर्डर का यहां कंपैरिजन कर लेते हैं, ठीक है। सो इसके बारे में हम लोग बात करेंगे, लेकिन उससे पहले फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ले लीजिए। सो चलिए गाइस, अब हम बात करते हैं इनके डाइपोल मोमेंट की। तो देखिए डाइपोल मोमेंट का मतलब क्या है, जरा चेक कीजिए। आपसे क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाता है और ये बहुत ही स्पेशल है। जैसे कि आपसे कोई पूछे कि सी एच थ्री एक एफ, ठीक है, मॉलिक्यूल सबको सेम दे रहा है और यहां पर सिर्फ हेलोजन चेंज कर रहा है और उसके लिए डाइपोल मोमेंट पूछ रहा है। डाइपोल मोमेंट का मतलब क्या है, यहां पर पोलैरिटी का स्ट्रेंथ क्या है, वो सवाल पूछा आपसे। सी एच थ्री एफ, उसके बाद आपसे दिया C H three C L, ठीक है, ये सवाल पूछा गया इसीलिए मैंने इस क्वेश्चन को लिया है, प्रीवियस ईयर में आ चुका है। और उसके बाद C H three B R और लास्ट में पूछा है सी एच थ्री आई। अब आपको देखो यहां पर हाइड्रोकार्बन की चैन सब में सिमिलर है, मिथाइल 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 मिथाइल। आगे चेंज क्या किया उसने, सिर्फ हेलोजन, ये सबसे छोटा हेलोजन, ये उससे बड़ा, ये उससे बड़ा और ये सबसे बड़ा। अब डाइपोल मोमेंट देखो, आपको मैंने पहले भी क्लियर किया था, डाइपोल मोमेंट जो होता है वो डिपेंड करता है कि डाइपोल के बीच में डिस्टेंस कितनी है और एक्चुअल में चार्ज कितना है, और चार्ज डिपेंड करता है किसके ऊपर, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के ऊपर। बेसिकली डिस्टेंस वाला फैक्टर इतना डोमिनेटिंग नहीं होता, कौन सा फैक्टर डोमिनेटिंग होता है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। इसके हिसाब से अगर ऑर्डर लगाने जाएं तो यहां पर सबसे ज्यादा डाइपोल मोमेंट इसमें होगा। देखो हर चीज का अलग क्राइटेरिया होता है। डाइपोल मोमेंट का मतलब किस तरह से यहां पोलैरिटी जनरेट होगी, पोलैरिटी जनरेट करने का मतलब यहां पर जरा देखो, जितनी अच्छे से स्ट्रेंथन पोलैरिटी होगी डाइपोल मोमेंट उतना ज्यादा ज्यादा होगा, ऐसा कहा जाता है, क्योंकि डाइपोल मोमेंट जो है इन पर्टिकुलर चार्जेस के बीच की डिस्टेंस और चार्ज के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आपको दिखाई दे रहा है। वही उसका फॉर्मूला है, D into Q is called dipole moment. और फाइनली डी वाला फैक्टर इतना डोमिनेटिंग नहीं होता क्योंकि डिस्टेंस बहुत ही माइन्यूट से ही चेंजेस आ रहे हैं यहां पर, इतना कुछ ज्यादा चेंज नहीं होता है क्योंकि यहां पिकोमीटर में डिस्टेंस होता है। लेकिन चार्ज वाला फैक्टर सीधे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पे डिपेंड करता है, जितनी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इसकी ज्यादा होगी उतनी ज्यादा पोलैरिटी जनरेट होगी, उतना ज्यादा चार्ज होगा। आता है समझ में? तो इसका मतलब फ्लोरीन सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, उसके बाद क्लोरीन, फिर ब्रोमीन और फिर आयोडीन। इस हिसाब से तो सबसे ज्यादा डाइपोल मोमेंट इसमें होना चाहिए, सबसे ज्यादा इसमें, फिर उससे कम इसमें, फिर उससे कम, फिर इसमें और उससे कम उसमें, ऐसा होता है। लेकिन फिर से क्योंकि मैंने सवाल करा रहा हूं तो पक्का कुछ ना कुछ एक्सेप्शन तो होगा ही, तो रूटीन में से सोचे तो इसका सबसे ज्यादा होना चाहिए। लेकिन यहां पर एक एक्सेप्शन है, ये ध्यान रखिएगा, ये एक एक्सेप्शन है और एक्सेप्शन के हिसाब से यहां पर C H three C L का डाइपोल मोमेंट सबसे ज्यादा होता है। बहुत मजेदार चीज है, C H three C L का डाइपोल मोमेंट सबसे ज्यादा होता है, फिर उसके बाद सी एच थ्री एफ और फिर C H three B R. मैंने ये चीज एक पर्टिकुलर वीडियो में करवाया भी था, ठीक है।
यहां पर हमेशा आप ध्यान रखिएगा, in the case of halogens कुछ ना कुछ एक्सेप्शन निकल के आता है। जैसे आपको पता है इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी में भी, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी अगर आप पढ़े हो तो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी आपको पढ़ाया था पीरियोडिक प्रॉपर्टीज के अंदर, इलेवेंथ क्लास में आपने पढ़ा होगा। और क्लोरीन की इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी फ्लोरीन से ज्यादा होती है, जानते हो कि नहीं जानते हो? तो वहां पे भी एक्सेप्शन था, सेम एक्सेप्शन यहां पे भी है। वहां पर लॉजिक क्या था, क्योंकि क्लोरीन के अंदर इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन कम होता है एज कंपेयर टू फ्लोरीन, यहां पर भी वही केस है। यहां पर भी क्लोरीन में इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन कम होता है, क्लियर हो गया? सो फ्लोरीन से कम होता है, क्लियर हो गया। इस वजह से यहां पर वेलकमिंग ज्यादा है बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन के केस में, मतलब अगर कोई इलेक्ट्रॉन आता है तो जैसा इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी में एक्सेप्शन है वैसा यहां पे भी एक्सेप्शन है। और सेम एक्सेप्शन काउंट करते हुए इसका जो डाइपोल मोमेंट होता है किसका, मिथाइल क्लोराइड का, वो यहां पर मिथाइल फ्लोराइड से ज्यादा होता है। और ये एक एक्सेप्शन है जो कि आपको ध्यान रखना है। हमारे लिए देखो थ्योरी तो इंपॉर्टेंट है, लेकिन थ्योरी से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है एक्सपेरिमेंटल डेटा। अगर एक्सपेरिमेंट ऐसा कह रहा है कि इसकी ज्यादा है तो हमको वही मानना पड़ेगा ना। थ्योरी हाँ रूटीन भी से पचानवे परसेंट पे काउंट हो जाती है, पचानवे परसेंट केसेस में, लेकिन एक्सेप्शन होगा वो पांच प्रतिशत होते हैं और उसी को तो याद रखना होता है क्योंकि क्वेश्चन उसी पर आते हैं। और यहां पर स्ट्रेट फॉरवर्ड आप ध्यान रखिएगा कि एक्सेप्शन है और फाइनली यहां पर जो मिथाइल क्लोराइड है बेसिकली उसका डायपोल मोमेंट मिथाइल फ्लोराइड से ज्यादा होता है, जो कि एक एक्सेप्शन है। तो यहां पर हमने बहुत ही बढ़िया बढ़िया फिजिकल प्रॉपर्टीज को खत्म कर लिया। और आपको बता देता हूं, देखिए स्टीव जॉब कहता था ना, it is very easy to do hard things, it is very difficult to do simple things. और ये सबसे सिंपल टॉपिक है। फिजिकल प्रॉपर्टीज को लोग कुछ नहीं मानते और लोग छोड़ के आ जाते हैं, करते ही नहीं है, अरे क्या फिजिकल प्रॉपर्टी करनी है। लेकिन फिजिकल प्रॉपर्टी में फ्री के चार नंबर होते हैं। आप कभी भी कोई भी पेपर उठा के देख लेना, चाहे neet का और जे का, आपसे आपसे यहां शर्त लगा रहा हूं, उसमें नॉर्मल ऐसे फिजिकल प्रॉपर्टी पे क्वेश्चन एक या दो मिलेंगे ही। एक या दो का मतलब आपकी चांदी हो गई, फ्री के नंबर आठ, बहुत बड़ी बात है। आया सबको समझ में? इसलिए फिजिकल प्रॉपर्टीज को भी छोड़ना नहीं। मैं चाहता तो छोड़ देता, सीधी केमिकल प्रॉपर्टीज पे चला जाता, लेकिन ये बहुत आसान होते हैं। अगर आप थोड़ा सा फोकस करो तो बहुत आसानी से इनको कवर किया जा सकता है और इनके क्वेश्चन करो बैठ के तो बहुत इजीली आपके सॉल्व भी हो जाएंगे और आपको चार नंबर फ्री के भी मिलेंगे। It's all about knowledge base. अगर आपका नॉलेज अच्छा है तो आप इनको बहुत फ्रीक्वेंटली कर भी सकते हो। जरा सोचो, न्यूमेरिकल करने में वक्त लगेगा लेकिन इन क्वेश्चन को करने में ज्यादा टाइम नहीं लगता। अगर आपका बेस स्ट्रॉन्ग है तो आप फटाफट आंसर दे दोगे, क्लियर होता है, आपका टाइम भी बचेगा। इसलिए कहता हूं कि नेक्स्ट टाइम पे जब फिजिकल प्रॉपर्टी है तो उसको जरूर करना है, हम लोगों को एक एक टॉपिक को फोकस करना है, ठीक है। सो आज के लिए इतना बहुत है। अब तो हम फाइनली उस टॉपिक पे पहुंचने वाले हैं केमिकल प्रॉपर्टीज के ऊपर, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एट the same time हमको उसको अच्छे से फोकस करना है। मतलब हम लोग फाइनली दो पोर्शन खत्म कर लिए, प्रिपरेशन मेथड खत्म, फिजिकल प्रॉपर्टीज खत्म, अब केमिकल प्रॉपर्टीज खत्म, उसके बाद चैप्टर खत्म हो जाएगा, ठीक है। सो केमिकल प्रॉपर्टीज आपका लास्ट टॉपिक है, उसी के अंदर हमको केमिकल रिएक्शंस पढ़नी है इसकी।
सो, चलिए फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लिया। सो फाइनली गाइज आप लोग याद रखिएगा आज का होमवर्क डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। आप एक या दो दिन में डी ब्लॉक या एफ ब्लॉक जो आपका चैप्टर है उसको मैं अनअकैडमी पे शुरू कर रहा हूं, उसके वीडियोस आपको तुरंत मिल जाएंगे। एक या दो दिन की बात है, पांच वीडियोस लगातार आपको मिलेंगे, आपको फटाफट से कर लेना है। ईमानदारी से जो काम कर रहा है उसको कोई रोक नहीं सकता, उसका सिलेक्शन होगा ही होगा। और मैं आपसे सबसे रिक्वेस्ट करता हूं, share these video to the needy student जो कोचिंग अफोर्ड नहीं कर सकते। आप इस मैसेज को स्प्रेड आउट करो जितना कर सकते हो। सो, अगली वीडियो मिलते हैं। Till then guys, thank you so much, thanks a lot.